हेलो बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में। आज हम पढ़ेंगे AROMATICITY. एक्चुअल में थोड़ा सा रिकैप करवा देता हूं आपको, अभी तक आपके साथ क्या हुआ है। अभी तक जो आपने पढ़ा वो रेजोनेंस इफेक्ट और मेसोमेरिक इफेक्ट हम पढ़ रहे थे, और उसमें हमने पहला एप्लीकेशन लिया था to compare acidic strength of carboxylic acid and phenols. फिर उसके अंदर हम गए, हमने दोनों फैमिली के बारे में पढ़ा, उनकी एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर कराई। फिर हम उसके बाद अंदर और चले गए कि अगर आपको डिफरेंट फैमिली के एसिड मिल जाए तो क्या होगा। अब उसके बाद अगला एप्लीकेशन पढ़ने के पहले मैं आपको AROMATICITY पढ़ा रहा हूं। क्यों पढ़ा रहा हूं? क्योंकि बेसिसिटी जब हम पढ़ेंगे तो अब मैं आपको बोलूंगा एरोमेटिक अमीन, एरोमेटिक अमीन, तो आप बोलोगे सर एरोमेटिक एरोमेटिक क्या होता है, तो वो हम समझ लेंगे यहां पर। तो मतलब पहले से पता होगा तब हम अगले एप्लीकेशन पर जाएंगे। जैसे मैं कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी बताऊंगा तो वहां एक फैक्टर लगाएंगे AROMATICITY. तो ये AROMATICITY एक्चुअल में है क्या, तो आगे के जो एप्लीकेशन है रेजोनेंस और मेसोमेरिक इफेक्ट के, उसमें बीच में AROMATICITY भी डाल देते हैं वो लोग। तो AROMATICITY हमें पहले क्लियर करना जरूरी है। तो AROMATICITY वाला टॉपिक हम यहां पर कवर करेंगे इस लेक्चर में, पूरे लेक्चर में AROMATICITY और इससे रिलेटेड बाकी चीजें भी यहीं कवर कर लेंगे। फिर इसके बाद आपको भविष्य में कभी AROMATICITY के बारे में नहीं सोचना पड़ेगा, ठीक है। आज का लेक्चर पूरा AROMATICITY पर रहेगा ताकि आप AROMATICITY को बहुत अच्छे से समझ पाओ। ओके, तो AROMATICITY में सबसे पहले हम ये चेक करेंगे कि कंपाउंड्स को चेक करना आना चाहिए कि एरोमेटिक है, नॉन एरोमेटिक है या एंटी एरोमेटिक है। फिर उसके बाद हम बाकी चीजें समझेंगे। तो पहले कोई भी कंपाउंड एरोमेटिक है, नॉन एरोमेटिक या एंटी एरोमेटिक, उसके लिए कुछ कंडीशन होती है। कोई भी कंपाउंड आपके सामने लिखा हो, सबसे पहले आप चेक करो क्या कंपाउंड होना चाहिए, साइक्लिक। क्या होना चाहिए? साइक्लिक। सबसे पहला पॉइंट आता है कंपाउंड का साइक्लिक होना जरूरी है। सेकंड पॉइंट, अगर साइक्लिक है तो आगे बढ़ जाओ, प्लेनर होना चाहिए। अच्छा, साइक्लिक तो आप देख के समझ जाओगे, आंखों से ही दिख जाएगा साइक्लिक है कि नहीं है, है ना। प्लेनर कैसे चेक करोगे? प्लेनर चेक करने के लिए रिंग में इन्वॉल्व हर एक एटम का हाइब्रिडाइजेशन sp2 होना चाहिए। रिंग में हर एक एटम का हाइब्रिडाइजेशन sp2 होना चाहिए। क्यों? ये तो आप तब चेक करोगे ना जब साइक्लिक हो चुका होगा। तो साइक्लिक अगर होगा, रिंग होगी, तो उसके बाद एटम देखो रिंग के, अगर वो sp2 hybridised है तो आगे बढ़ जाओ, मतलब प्लेनर होगा। नंबर थ्री कंडीशन, कॉन्जुगेशन होना चाहिए। और कॉन्जुगेशन मैंने आपको बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में समझाया है। क्या होना चाहिए? कॉन्जुगेशन होना चाहिए। और कॉन्जुगेशन के बारे में आप जानते हो, lone pair single double, double single double, plus single double, radical single double, negative single double, double single triple, triple single triple, बहुत सारे कॉन्जुगेशन मैंने आपको बताए थे। तो ये क्या है? वन टू थ्री, ये पॉइंट बहुत अच्छे से चेक करना आपको। पहले वाले में ज्यादा टेंशन नहीं लेनी, दूसरे वाले में हाइब्रिडाइजेशन देखते जाओ sp2 होना चाहिए, और तीसरे वाले में कॉन्जुगेशन होना चाहिए। अब अगर ये तीन कंडीशन आपकी पास हो गई, मतलब अगर ये तीन कंडीशन आप ले गए, मतलब तीन कंडीशन आ रही हैं, तो चौथी कंडीशन है जो ये बताती है कि कंपाउंड एरोमेटिक है या एंटी एरोमेटिक है। चौथी कंडीशन क्या होगी, उसके लिए अपन क्या करते हैं, इस तरीके से एक फ्लो चार्ट बना के ध्यान रखेंगे छोटा सा। अगर तुम्हारी फोर्थ कंडीशन कुछ ऐसी मिलती है, कैसी मिलती है ध्यान से देखना जरा। अगर तुम्हारी फोर्थ कंडीशन कुछ ऐसी मिलती है कि four n plus two pi electrons अगर हुए, जिसको हम बोलते हैं हकल्स रूल, क्या बोलते हैं? हकल्स रूल। अगर हकल्स रूल को फॉलो किया तो हम बोलते हैं कंपाउंड क्या है? एरोमेटिक है। कंपाउंड क्या है? एरोमेटिक है। अब इसका मतलब क्या हुआ, हकल्स रूल में जो एन की वैल्यू है वो आप अपनी तरफ से पुट करोगे। जैसे एन अगर आप जीरो रखोगे तो कितना आएगा? टू पाई इलेक्ट्रॉन आएगा। अगर रिंग में टू पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं तो एरोमेटिक है, लेकिन उसके पहले ये तीनों कंडीशन पास होनी चाहिए, तब आप इस पे जाओगे, डायरेक्ट इस पे मत चले जाना। अगर एन वन है, एन अगर वन है तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स होंगे। अगर एन टू है तो कितना हो जाएगा? टेन पाई इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, एंड सो ऑन। इस तरीके से आप आगे बढ़ते जाओ, ठीक है। इनको कई लोग मैजिक नंबर भी बोलते हैं, ठीक है, मतलब सिंपल सी चीज है। एन की वैल्यू पुट कर दो, जितने पाई इलेक्ट्रॉन है वो चेक करने, रिंग में, रिंग में चेक करने हैं ना। अगर तुम्हारे पास तीन कंडीशन पास हो गई तो फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन अगर हुए, जहां पर एन क्या है वन टू थ्री फोर, ठीक है, जैसे वन रखा तो कितने, चार पाई इलेक्ट्रॉन्स। अगर तुमने टू रखा तो एट पाई इलेक्ट्रॉन्स। अगर तुमने थ्री रखा तो भैया ट्वेल्व पाई इलेक्ट्रॉन्स। तो एक बार बताना जरा, फोर का मल्टीपल चल रहा है ना, मतलब फोर की टेबल चलेगी, तो अगर फोर का मल्टीपल या फोर की टेबल चलती है तो वो क्या हो जाएगा, एंटी एरोमेटिक। क्या हो जाएगा, एंटी एरोमेटिक। अगर कंडीशन वन टू थ्री में से कोई भी फेल हो गई तो नॉन एरोमेटिक। तो यहां लिख देता हूं मैं, ये दो तो चेक करना आप समझ जाओगे। अगर इन तीन कंडीशन में से if any one from first three condition, या वन टू थ्री लिखता हूं, if any one from one comma two comma three is fail, then system मस्ट बी, जो भी कंपाउंड दिया है वो मस्ट बी नॉन एरोमेटिक, ठीक है। स्टेबिलिटी जब हम समझेंगे तो इनके बारे में समझेंगे, अभी हम चेक करना सीख रहे हैं। हर एक चीज का एक स्टेप होता है, कोई भी कॉन्सेप्ट सीखने का एक स्टेप होता है। पहले आप ये सीख लो एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक और नॉन एरोमेटिक कैसे चेक करते हैं, फिर अपन इसकी स्टेबिलिटी में और इसको एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है। तो अब आपको क्या चेक करना है, कोई भी कंपाउंड दिया है वन, टू और थ्री कंडीशन, अगर ये तीन कंडीशन तुम्हारी पास हो गई तो चौथी कंडीशन या तो ये होगी या ये होगी, ये तो पक्का है। अगर तीनों में से कोई एक फेल हो गई तो सीधा बोलो नॉन एरोमेटिक। जैसे एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूं, मेरे पास ये लिखा है क्या, बेंजीन। ध्यान से देखना जरा, मुझे पता है आप लोगों को पहले से पता है कि एरोमेटिक है, मैं स्टेप बाय स्टेप चलूंगा ना, आपको तरीका पता, बेसिक से चलता हूं। तो इसमें क्या चेक करना है, सबसे पहले चेक करो क्या साइक्लिक है। यस, दिख ही रहा है, सामने से दिख रहा है, इसमें कोई टेंशन ही नहीं, साइक्लिक है, चलो ठीक है। सेकंड कंडीशन, प्लेनर है क्या? आप किसी भी कार्बन को पकड़ लो, हर एक कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 है। क्यों है? क्योंकि इन पर एक एक H भी होगा सभी जगह। तो मान लो इस पर मैं चेक करता हूं तो एक सिग्मा ये, दूसरा सिग्मा ये और तीसरा सिग्मा किसका, H का। पाई तो काउंट होता नहीं है, मतलब हर एक कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, मतलब सही बात है, प्लेनर है। मैंने एक लिखा, बाकी सबका sp2 होगा, है ना। कॉन्जुगेशन की बात करें, क्या कॉन्जुगेशन है? अब कॉन्जुगेशन में हर एक एटम इन्वॉल्व होना चाहिए रिंग का। बताओ जरा, डबल मतलब ये दोनों कार्बन हो गए, सिंगल मतलब ये हो गया, डबल मतलब ये हो गया, सिंगल मतलब ये हो गया, डबल मतलब ये हो गया। तो अल्टरनेट डबल है, double single double single double single double single, मतलब कॉन्जुगेशन है। अगर ये तीन कंडीशन पास हो गई भैया तो या तो ये होगा या ये होगा। अब ये आप डायरेक्ट फॉर्मूले वॉर्मूले रट के मत करना ऐसा, मैं, मैं तरीका बताता हूं अपना कैसे करता हूं मैं। ये तीन कंडीशन पास है, इसके बाद क्या सोचो, बताओ इसमें कितने पाई इलेक्ट्रॉन है। पाई इलेक्ट्रॉन या तो आपको पाई बॉन्ड के मिलेंगे या लोन पेयर के मिलेंगे, ठीक है। बताओ इसमें कितने पाई बॉन्ड है, एक दो तीन पाई बॉन्ड। तीन पाई बॉन्ड के कितने पाई इलेक्ट्रॉन, छह पाई इलेक्ट्रॉन। क्या इसमें कोई लोन पेयर वगैरह है? नहीं है, मतलब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन फाइनल हो गया। अब सिक्स फोर का मल्टीपल होता है क्या? नहीं होता ना। इसका मतलब अगर फोर का मल्टीपल नहीं है तो सीधे बोलो एरोमेटिक। भाई टाइम बचेगा बहुत आपका। कैसे? अगर ये तीन कंडीशन पास हो गई तो या तो ये आंसर आना है या ये आंसर आना है, दो में से कोई एक आना है ना। अगर ये तीन कंडीशन पास हो गई तो, अब अगर फोर का मल्टीपल है तो ये और नहीं है तो ये, तो क्यों इसको रटोगे आपकी दो छह दस पंद्रह बीस चालीस जितना भी है, क्यों रटोगे इनको? तो रटना नहीं है इनको, आप तरीका लगाओ। अगर ये तीन कंडीशन पास हो गई आपकी तो या तो तुम्हारा आंसर ये है या आंसर तुम्हारा ये है। ये कब है? जब फोर का मल्टीपल है। जब फोर का मल्टीपल नहीं है तो सीधा एरोमेटिक लिखो। समझ गए बात को? इस तरीके से चेक करना है।
चलो इसको नोट कर लो कंडीशन, फिर अपन क्वेश्चंस करते हैं बहुत सारे। ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको पहले अच्छे से नोट करो, फिर अपन क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, नोट कर लो। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं और एक एक करके केसेस हम लेते जाएंगे। सबसे पहले मैं बता रहा हूं एनुलिन्स। एनुलिन्स क्या होती है इसके बारे में एक लाइन लिखेंगे, क्या? Cyclic conjugated rings with even number of carbons, even number of carbons. जैसे अगर मैं आपके सामने लिखता हूं क्या, जैसे यही आ, इधर ही आ जाओ इधर, ठीक है। जैसे अगर मैं आपके सामने लिखूं, इसका नाम बताओ, तो इसको हम क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे ब्रैकेट के अंदर कितने कार्बन है बताना, एक दो तीन चार, फोर और एनुलिन लिख दो, बहुत आसान है। बेंजीन को क्या बोल सकते हो, कितने कार्बन है बेंजीन में, सिक्स, एनुलिन, तो बहुत आसान है। ब्रैकेट में हम क्या लिखते हैं, एक्स। ध्यान से समझ लो, कोई भी cyclic conjugated compound without charge है तो वो इवन नंबर का ही होता है ना। तो एक्स एनुलिन अगर लिख दिया तो एक्स का मतलब यहां पर क्या है, number of carbon in ring, ring में कितने कार्बन हैं, ये होता है एक्स, बस सिंपल सी बात है। ये सिक्स हो गया, ये क्या हो जाएगा, एट एनुलिन, क्या हो जाएगा, एट एनुलिन, और ये क्या हो जाएगा, टेन एनुलिन, क्या हो जाएगा बेटा, टेन एनुलिन, ठीक है। इस तरीके से इनके नाम होते हैं, बहुत आसान है। अब मुझे चेक करना है, बताओ क्या साइक्लिक है, सभी के सभी साइक्लिक हैं, टिक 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 टिक। क्या प्लेनर है? ये वाला और ये वाला तो प्लेनर होते हैं, लेकिन ये प्लेनर नहीं होते हैं। अब बोलोगे सर ऐसा कैसे हो गया, इस वाले के बारे में बता रहा हूं, जो एट एनुलिन है, क्या जो एट एनुलिन होती है, एट एनुलिन इज, यहां लिख देता हूं मैं पॉइंट बना के, non aromatic due to non planarity, non planarity. और नॉन प्लेनरिटी यहां किस वजह से आती है, जो एट एनुलिन है वो एक्चुअल में ऐसे एग्जिस्ट नहीं करता, वो एग्जिस्ट करता है tub like shape, tub like shape. Tub तो सबके घर में ही होता है ना, तो टब लाइक शेप होता है। देखो कैसे एक्चुअल में जो एट एनुलिन होता है वो ऐसा होता है, इस तरीके से होता है ये। अल्टरनेट डबल लगा देते हैं, double single double single double single double, ऐसा इस तरीके से होता है टब लाइक। ये जो दो होते हैं ना, ये इधर से जो बॉन्ड निकले हैं दो, वो ऊपर की तरफ निकले होते हैं, है ना। तो टब लाइक स्ट्रक्चर या फिर नॉन प्लेनरिटी की वजह से हम क्या बोलते हैं, एटालुनिन क्या होते हैं, नॉन एरोमेटिक। ठीक है, टेन वाला क्यों होता है उसके बारे में लिखेंगे सेकंड पॉइंट। ये तो पहला हो गया। दूसरा, tan annulene is non aromatic due to due to non planarity, non planarity. Tan वाला भी नॉन प्लेनरिटी की वजह से होता है, लेकिन उसमें ऐसा टब लाइक नहीं होता। उसमें एक्चुअल में क्या होता है, इसके जो हाइड्रोजन होते हैं, देखना जरा ध्यान से, हाइड्रोजन में रिपल्सन होता है जिसकी वजह से प्लेनरिटी लूज होती है। देखो ऐसा है ये, यहां पर जो एक एच है इस जगह पे और यहां पर जो एच है, इनके बीच में रिपल्सन होता है, तो ये अलग-अलग प्लेन में आ गए। देखो भाई, अगर प्लेनर है तो इनको ऐसा होना चाहिए था, एच इसका नीचे से इधर आना चाहिए तो इधर से एच इसका यहां आना चाहिए था। तो इनमें होता है रिपल्सन, और जब रिपल्सन होता है तो दूर दूर हो जाते हैं, तो ये अलग-अलग प्लेन में चले जाते हैं, इसकी वजह से नॉन प्लेनरिटी आती है इसमें, है ना। तो नॉन एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक और ये दोनों, इनके बारे में बताना जरा। फोर एनुलिन क्या है, ये कंडीशन पास, ये कंडीशन पास। अच्छा, कॉन्जुगेशन है क्या, डबल सिंगल डबल, ठीक है कॉन्जुगेशन है। अगर कॉन्जुगेशन है तो कमेंट करो क्या है, साइक्लिक है, प्लेनर है, कॉन्जुगेशन है। अब कमेंट कैसे करेंगे, अगर ये तीन पास हो गई तो मैंने बताया था मेरा वाला तरीका क्या, कितने पाई बॉन्ड, दो पाई बॉन्ड, कितने पाई इलेक्ट्रॉन, चार पाई इलेक्ट्रॉन, कोई चार्ज वगैरह तो है नहीं, तो सीधा लिखेंगे क्या, anti aromatic, double A, anti aromatic. अगला देखो, इसमें कॉन्जुगेशन था, कितने पाई बॉन्ड, तीन, मतलब six pi electron, means aromatic. ये तो अपन थोड़ी देर पहले कर भी चुके हैं। इस तरीके से यहां जब प्लेनरिटी नहीं बची, इसका मतलब कॉन्जुगेशन की तो बात ही नहीं आती है भाई, प्लेनरिटी ही नहीं बची तो कॉन्जुगेशन की बात ही नहीं आती है। तो कमेंट करें जरा, बताएं जरा कमेंट करके, सीधा लिख देंगे क्या, नॉन एरोमेटिक, बाकी क्यों चेक करेंगे अपन, सीधा लिख दो एन ए, एन ए मतलब नॉन एरोमेटिक। फिर बाकी फिर आपको हकल्स रूल या फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन वाला नहीं लगाना, समझ गए बात को। तो साइक्लिक, प्लेनर, कॉन्जुगेटेड, तो आपको ये लिखना है। अगर इन तीनों में से भी कोई एक फेल हो गई तो ये क्यों लगाएंगे, ये वाला इलेक्ट्रॉन वाला क्यों देखेंगे, सीधा अपन बोल देंगे नॉन एरोमेटिक। समझ रहे हो बात को। अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है, क्या, अगर तुम यहां पे इन दोनों कार्बन पे जो एच निकल रहे थे जिसकी वजह से रिपल्सन हो रहा था, वो रिपल्सन ही मत होने दो, वो रिपल्सन ही मत होने दो, तो कुछ और हो जाता है इसमें, मतलब फिर ये एरोमेटिक हो जाती है, ऐसा होता है ना। तो अभी मैं बता रहा हूं आपको, पहले ये सारी चीजें समझ लो। एनुलिन समझ गया क्या होता है? अगर कहीं लिखा है एक्स एनुलिन, एक्स एनुलिन ये लिखा है, तो एक्स क्या है यहां पे? Number of carbon in ring. जैसे ये फोर हो गई, ये सिक्स, ये एट, ये टेन, तो क्या टेन से आगे नहीं होती क्या? होती है। ट्वेल्व एनुलिन भी होती है, फोर्टीन भी होती है, सिक्सटीन भी होती है, एटीन भी होती है, twenty. Even number of carbon होंगे आपके रिंग में। क्यों? आप खुद से ट्राई कर लो घर पे, क्या विदाउट चार्ज कॉन्जुगेटेड रिंग बना के बताओ मुझे, तो वो कितने मेंबर की बनेगी? चार से शुरू होगी, दो की तो रिंग होती नहीं ना। तीन वाली कॉन्जुगेटेड बन ही नहीं सकती, आपको चार्ज लगाना पड़ेगा। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं बताओ तीन वाली क्या कॉन्जुगेटेड है बिना चार्ज के? नहीं है ना। पांच वाली है क्या? पांच वाली बिना चार्ज के कॉन्जुगेटेड बना सकते हो? नहीं। क्यों? आप यहां से शुरू करोगे डबल, फिर यहां सिंगल, फिर डबल, फिर बोलोगे अरे सर यहां तो फंस गए, तो ऑड नंबर में आप फंस जाओगे। इसीलिए एनुलिन में क्या होता है, इवन नंबर ऑफ कार्बन होते हैं। तो इसके बाद की एनुलिन का क्या प्लान है, मतलब इसके बाद की एनुलिन में क्या करेंगे? कुछ नहीं करेंगे, ब्रैकेट में जो नंबर है उसी के अकॉर्डिंग आंसर कर देंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चीज क्या, मान लो मैंने लिख दिया ब्रैकेट में सिक्सटीन एनुलिन, बताओ जरा, देखो ध्यान से, अगर मैं इसको बोल रहा हूं फोर एनुलिन तो फोर पाई इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, अगर बोल रहा हूं सिक्स एनुलिन तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं। तो एनुलिन में ऐसे ही होता है, जितना ब्रैकेट में लिखा है उतने ही पाई इलेक्ट्रॉन, और आठ और दस एनुलिन ही ऐसी होती है जो नॉन प्लेनर होती है, बाकी उसके बाद रिंग का साइज बढ़ जाता है तो वो एक्सपांड होकर प्लेनर हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है ना। मतलब अगर मैं आपसे बोलूं ट्वेल्व एनुलिन तो आप बोलोगे ट्वेल्व, अच्छा ट्वेल्व तो फोर का मल्टीपल है, ओके, एंटी एरोमेटिक। फोर्टीन एनुलिन फोर का मल्टीपल है क्या? नहीं, aromatic. Sixteen annulene anti aromatic, sixteen four का मल्टीपल है। एटीन एनुलिन, समझ गए बात को, एरोमेटिक। इस तरीके से आप चलते जाओगे तो सारी एनुलिन आपकी कवर हो चुकी है। अब जो बात मैं यहां पर बोल रहा था उसके बारे में हम बात कर लेते हैं, है ना। तो पहले आप इसको नोट कर लो, फिर अपन बताते हैं आपको। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं और वो वाला समझा देता हूं मैं आपको जो बोल रहा था। क्या अगर जो एच रिपेल कर रहे थे उन एच के रिपल्सन को बंद करा दें, मतलब आप बॉन्ड बना दो बीच में और यहां जी ग्रुप लगा दो, और जी ग्रुप क्या क्या ले सकते हो, यहां पर ब्रिज वाला ग्रुप ले लो, जैसे जी में आप ओ ले सकते हो ऑक्सीजन, ठीक है, आप एनएच ले सकते हो, आप CH2 ले सकते हो इस टाइप से, है ना। तो आप क्या करोगे, यहां पर बीच में O लगा दो या NH लगा दो या CH2, मतलब इन दोनों कार्बन को हमने क्या करा, बांध दिया एक तरीके से। पहले क्या था, ये कार्बन बंधे नहीं थे तो जो एच एच थे उनमें रिपल्सन होता था, और जैसे ही रिपल्सन होता था तो रिंग का शेप डिस्टर्ब हो जाता था, रिंग प्लेनर नहीं रहती थी। यहां पर क्या है, जी ग्रुप से ये तो बंध गए। आप बोलोगे सर आपने ये कैसा बनाया है, मैंने ये ऐसा बनाया है कि इस वाले कार्बन से जो बॉन्ड निकल रहा है वो बाहर निकल रहा है। ध्यान से देखना जरा, जो जी ग्रुप है वो कहां है, इसका बॉन्ड ऐसे निकल रहा है और इस वाले का ऐसे। तो आप बोलोगे सर तो ये नॉन प्लेनर हो गया, बिल्कुल सही है, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, नॉन प्लेनर हो गया। अच्छा एक बार बताओ, रिंग देखो जरा, रिंग जो नीचे रिंग बनी हुई है पीछे की तरफ, वो तो सेम प्लेन में रहेगी ना, उसके पाई इलेक्ट्रॉन तो आराम से कॉन्जुगेशन कर लेंगे, इससे तो कोई मतलब ही नहीं। हमने बस ये लगाया क्यों, ताकि हम रिंग का शेप डिस्टर्ब ना होने दें, उसको बांध दें। तो बांधने के लिए ही ग्रुप लगाया, बांधने वाला है ना। पहले क्या था, एच ग्रुप थे और एच मतलब जो एच लगे हुए थे वो रिपेल करते थे, तो दोनों अलग अलग प्लेन में चले जाते थे, मतलब वो रिंग का शेप जो है वो डिस्टर्ब कर देते थे। यहां पर क्या है, इसको मैंने बांध दिया तो अब क्या हुआ, ये बंध गया, मतलब पीछे जो है वो झमाझम कॉन्जुगेशन चालू हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो पीछे क्या होगा, कॉन्जुगेशन चलता रहेगा। तो पहली बात कंडीशन क्या क्या लगानी है आपको, साइक्लिक है बिल्कुल सही, अब प्लेनर भी हो गया, कॉन्जुगेशन भी हो गया, कितने पाई बॉन्ड, एक दो तीन चार पांच, मतलब टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स, और टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स का मतलब क्या हो गया, एरोमेटिक। आप बोलोगे सर ऑक्सीजन भी तो है, इसके पास भी तो लोन पेयर है, नाइट्रोजन के पास भी तो लोन पेयर है। अरे भैया ऑक्सीजन और नाइट्रोजन इसके साथ कॉन्जुगेशन थोड़ी करेंगे, इधर रिंग में कॉन्जुगेशन चलता रहेगा। ऑक्सीजन और एनएच के लोन पेयर रिंग के साथ कॉन्जुगेशन नहीं करेंगे, इधर रिंग में कॉन्जुगेशन चलता रहेगा। तो आपने क्या करा, इनको बांध दिया, बांध दिया मतलब अब ये एरोमेटिक हो गए। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का लोन पेयर कॉन्जुगेशन में नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो अलग प्लेन में है ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। अगला देखना जरा, साइक्लिक है, यस। प्लेनर है, नो। क्यों? क्योंकि ये कार्बन जो है वो sp3 है, ये वाला जो कार्बन है ये क्या है, sp3 है, क्यों, दो एच होंगे ना इस पे। कॉन्जुगेशन है, नो। पाई इलेक्ट्रॉन की तो बात ही नहीं आती, सीधा नॉन एरोमेटिक। अब क्या यहां पर ये लिखोगे सर टू पाई इलेक्ट्रॉन एरोमेटिक? अरे जब यही कंडीशन फेल है तो यहां पाई इलेक्ट्रॉन नहीं लिखना, सीधे नॉन एरोमेटिक लिखना है। अगला बताओ, साइक्लिक है, यस। प्लेनर है क्या? नहीं। कितने सारे कार्बन sp3 हैं, एक दो तीन चार पांच, सबके सब sp3 हैं। प्लेनर नहीं, कॉन्जुगेशन नहीं, सीधा नॉन एरोमेटिक। समझ गए बात को? तो इस तरीके से हम और भी कंपाउंड्स लेते जाएंगे और आप समझ जाओगे पूरी AROMATICITY. चलो इसको नोट करो पहले।
चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, कुछ तीन कंपाउंड और देख लो, फटाफट से करते जाएंगे अपन, ध्यान से देखना जरा। तीन की रिंग में प्लस, पांच की रिंग में प्लस, सात की रिंग में प्लस। चलो ठीक है, बताना जरा क्या ये साइक्लिक है? यस, सभी साइक्लिक हैं यार, इसमें क्या दिक्कत है। प्लेनर है क्या, देखना जरा। कार्बोकेटाइन sp2 होता है, कार्बोकेटाइन sp2 होता है, अभी से याद करके रख लो। क्यों? दो सिग्मा आई और एक एच भी होगा सभी जगह, इधर भी इधर भी इधर भी, है ना, तो प्लेनर हो जाएगा। और डबल बॉन्ड तो sp2 होता ही है भाई, डबल बॉन्ड मतलब अल्कीन हो गई ना ये, तो ये sp2 हो गया, अल्कीन मतलब डबल बॉन्ड है ना, तो ये क्या हो गया आपके। अब आप बोलोगे सर ये तो साइक्लिक है, आप अल्कीन कैसे बोलो? डबल बॉन्ड में हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है, आप सही है, <laughs> ठीक है, तो डबल बॉन्ड में ये हाइब्रिडाइजेशन इसका sp2 हो गया, दो सिग्मा यहां और एक एच होगा, प्लेनर प्लेनर प्लेनर, सभी जगह ऐसा ही हो रहा है। कॉन्जुगेशन देखो, प्लस सिंगल डबल, प्लस बोला तो यहां खड़ा हूं, सिंगल बोला तो यहां आ गया, डबल बोला तो ये भी ले लिया, मतलब प्लस सिंगल डबल कॉन्जुगेशन भी है, plus single double single double conjugation पूरा हो गया, plus single double single double मतलब कॉन्जुगेशन भी पूरा है। अगले में भी सेम ऐसे ही है, प्लस सिंगल डबल सिंगल, मतलब रिंग का हर एक कार्बन कॉन्जुगेशन में काउंट हो रहा है। अगर ये तीन कंडीशन पास है तो क्या चेक करना, ध्यान से देखना जरा, बताओ जरा यहां कितने पाई बॉन्ड, दो, सॉरी एक पाई बॉन्ड मतलब दो पाई इलेक्ट्रॉन, तो दो पाई इलेक्ट्रॉन। अच्छा पॉजिटिव का मतलब क्या है? कार्बन पर पॉजिटिव मतलब यहां वैकेंट ऑर्बिटल होगा, इलेक्ट्रॉन तो नहीं होंगे ना, वैकेंट ऑर्बिटल होगा, इलेक्ट्रॉन तो नहीं होंगे ना, ठीक है सही बात है। तो टू पाई इलेक्ट्रॉन मतलब क्या बोलूंगा, एरोमेटिक, सीधा सीधा, इसमें क्या बचा। अगला देखो जरा, पॉजिटिव चार्ज आएगा तो इलेक्ट्रॉन नहीं लेने होते ही नहीं है, तो दो और दो चार पाई बॉन्ड मतलब, सॉरी एक और एक दो पाई बॉन्ड मतलब चार पाई इलेक्ट्रॉन, क्या होगा, एंटी एरोमेटिक, दो पर एरोमेटिक, चार पे एंटी एरोमेटिक, चार का मल्टीपल है ना। एक दो तीन पाई बॉन्ड मतलब six pi electron, six pi electrons means aromatic. समझ गए बात को? अरे बहुत आसान है, कितने आसान क्वेश्चन है, अभी और देखो मजा आएगा, नोट करो इसको फटाफट। चलो तो आगे बढ़ते हैं। अब मैं क्या कर रहा हूं, प्लस की जगह माइनस लगा रहा हूं, ध्यान से देखना जरा। प्लस हटाया माइनस लगाया, प्लस हटाया माइनस लगाया, प्लस हटाया माइनस लगाया, Cyclic cyclic cyclic, planar planar planar. अच्छा चेक कर लेते हैं हाइब्रिडाइजेशन से। कार्बेनाइन का नॉर्मल हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, ध्यान से देखो। अगर मैं लिखता हूं बताओ CH3 negative का हाइब्रिडाइजेशन क्या है, आप बोलोगे sp3। कैसे? तीन बॉन्ड पेयर CH के और एक लोन पेयर कार्बन पे दो इलेक्ट्रॉन होंगे ना, एक लोन पेयर, तो सम क्या हो गया फोर और sp3। सही बात है, बिल्कुल सही बोला आपने। लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं अब बताना जरा हाइब्रिडाइजेशन क्या है, अब हाइब्रिडाइजेशन क्या है, अब हाइब्रिडाइजेशन इसका sp3 ना होके sp2 हो जाएगा। क्यों? तीन बॉन्ड पेयर काउंट होंगे बस, तो सम तीन ही लोगे आप।
तीन बॉन्ड पेयर मतलब तीन ही लोगे। कैसे, क्यों? यहां तो कॉन्जुगेशन है ना, lone pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair. इसका मतलब ये लोन पेयर तो पाई बॉन्ड बनाने चला गया, और अगर ये लोन पेयर पाई बॉन्ड बनाने चला गया तो पाई को काउंट नहीं करते हाइब्रिडाइजेशन में। कब, कितनी बार बताऊं मैं आपको, मतलब इस कार्बन के दो सिग्मा और एक ये सिग्मा, तीन सिग्मा, मतलब sp2 लेना है। क्या लेना है? sp2। तो जब कभी भी मैं ऐसा बोल दूं, ये लोकलाइज्ड लोन पेयर है, लोकलाइज्ड है, और ये क्या है? डीलोकलाइज्ड है। अगर डीलोकलाइज कार्बेनाइन हुआ तो sp2 होता है, याद कर लो। तो क्या क्या याद करवाया मैंने अभी तक आपको? कार्बोकेटाइन sp2 होता है, ठीक है, बार बार चेक करने की जरूरत नहीं है। और डीलोकलाइज कार्बेनाइन sp2 होता है, लोकलाइज कार्बेनाइन sp3 होता है। चलो, क्या डीलोकलाइज कार्बेनाइन है? देखो नेगेटिव सिंगल डबल कॉन्जुगेशन मिल रहा है ना, यस, तो प्लेनर हो गया, बाकी तो डबल बॉन्ड होती है, sp2। डीलोकलाइज है, यस, sp2 हो गया। ये डीलोकलाइज है, यस, sp2 हो गया। ये कंडीशन फुलफिल, कॉन्जुगेशन भी है, पूरा कॉन्जुगेशन। देखो negative single double, negative single double, single double, पूरा conjugation, negative single double, single double, single double, पूरा सब सब कॉन्जुगेशन में आ रहे हैं। अब ध्यान देना, कितने पाई बॉन्ड? एक पाई बॉन्ड, तो दो पाई इलेक्ट्रॉन इसके, और नेगेटिव में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। नेगेटिव मतलब यहां पर एक लोन पेयर होगा ना, तभी तो कार्बेनाइन है। तो उसके जब कभी भी नेगेटिव दिखे ना, दो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ से ऐड कर दो, दो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ से ऐड कर दो इसके लिए। क्यों? ये जब रेजोनेंस करेगा, कॉन्जुगेशन में जाएगा, तो रिंग में टोटल इलेक्ट्रॉन कितने घूमने लगेंगे? अब दो नहीं घूमेंगे, कितने घूमेंगे? चार। क्यों? दो तो इसके और नेगेटिव के भी दो। वैसे यहां पे दो दो चार दो छह, यहां कितने? छह, यहां कितने? दो दो चार दो छह और दो आठ, यहां आठ। भाई पाई बॉन्ड के तो लेने ही है, साथ में नेगेटिव के भी लेने, पॉजिटिव में नहीं होते इलेक्ट्रॉन, नेगेटिव में होते हैं। तो ये क्या हो जाए, ये क्या हो गया? चार लिखे थे मैंने, ये क्या अलावा आ गया चार। ओ भाई जादू, ये क्या हो रहा है? अब सही, चार पाई इलेक्ट्रॉन है ना, तो चार पाई इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या बन गया? एंटी एरोमेटिक। ये क्या बन गया? एरोमेटिक। और ये क्या बन गया? एंटी एरोमेटिक। ऐसा है, समझ गया बात को? तो कैटायन अगर आया, पॉजिटिव चार्ज कार्बोकैटायन आया, तो इलेक्ट्रॉन काउंट नहीं करते अपन। क्यों? नेगेटिव आया, इसका मतलब लोन पेयर होगा ना इसके पास, और वही रेजोनेंस में जाएगा तो पाई बॉन्ड के तो ऑलरेडी रिंग में है, उसके भी तो रिंग में आने लगेंगे इलेक्ट्रॉन। समझना बात को, उसके भी इलेक्ट्रॉन रिंग में आने लगेंगे ना। इसका मतलब दो इसके इलेक्ट्रॉन और दो इसके, चार हो गए। इधर दो दो चार दो छह, दो दो चार दो छह दो आठ, ऐसा। समझ गए? चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, कुछ बोरोन वाले देख लो। जब कभी भी रिंग में कार्बन के अलावा, रिंग में कह रहा हूं ध्यान से सुना करो, रिंग में जब कभी भी रिंग में कार्बन के अलावा कोई और एलिमेंट आ जाए तो उसको हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड बोलते हैं ना।
चलो चेक करो, साइक्लिक है, यस यस यस, साइक्लिक है, बहुत अच्छी बात है। प्लेनर है क्या, चेक कर लेते हैं। इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एक बॉन्ड पेयर, दो तीन बॉन्ड पेयर। कोई लोन पेयर होता है क्या इसके पास? बोरोन के पास नहीं होता। वैकेंट ऑर्बिटल होता है, वैकेंट ऑर्बिटल को काउंट नहीं करते, तीन सिग्मा काउंट करेंगे, sp2 है, बाकी डबल बॉन्ड तो sp2 होते ही है। सभी बोरोन पे ऐसे मैं वैकेंट ऑर्बिटल लिख देता हूं ता, ताकि आपको ध्यान रहे कि वैकेंट ऑर्बिटल भी होता है। क्या सभी प्लेनर हैं? बिल्कुल प्लेनर हैं। क्यों? डबल बॉन्ड वाले तो sp2 sp2 है ही, साथ में बोरोन भी sp2 हो गया, तो सभी एलिमेंट sp2 हो गए रिंग के। कॉन्जुगेशन, भाई वैकेंट ऑर्बिटल भी तो कॉन्जुगेशन होता है, वैकेंट ऑर्बिटल सिंगल डबल मतलब कॉन्जुगेशन है। ऐसा ही सब में है, vacant orbital single double single double, vacant orbital single double single double single double. ठीक है भाई, बताओ जरा, कमेंट करते हैं आप सीधे डायरेक्ट। क्या कितने पाई बॉन्ड? एक पाई बॉन्ड। कितने पाई इलेक्ट्रॉन? दो पाई इलेक्ट्रॉन। दो पाई इलेक्ट्रॉन मतलब सीधा एरोमेटिक। वैकेंट ऑर्बिटल में कोई इलेक्ट्रॉन थोड़ी है, सिर्फ पाई बॉन्ड के पास दो इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, दो और दो चार, अगले वाले में चार पाई इलेक्ट्रॉन होंगे, एंटी एरोमेटिक। अगले वाले में दो दो चार दो छह, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन होंगे, एरोमेटिक। समझ गया बात को? ऐसे ही अपन करते जाएंगे क्वेश्चन, आप समझते जाओगे, नोट करो। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। कभी कभी आपको रिंग में दो चार्ज दे देंगे, देखो जैसे ऐसे डबल चार्ज वाले, तो डरने की कोई बात नहीं, जैसे अपन करते थे वैसे ही करेंगे। क्या सभी साइक्लिक हैं? सभी साइक्लिक हैं, पहली नजर में आपको दिख जाएगा। प्लेनर है क्या? प्लेनर कैसे चेक करोगे बताओ, प्लेनर कैसे चेक करोगे? कार्बोकेटाइन sp2 planar है, sp2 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 planar है सारा, ठीक है। यहां देखो नेगेटिव चार्ज कॉन्जुगेशन में प्लेनर होता है, sp2 हो जाता है, तो नेगेटिव सिंगल डबल कॉन्जुगेशन इधर से भी है और नेगेटिव सिंगल डबल इधर से भी है, प्लेनर है। सिमिलर कार्बोकेटाइन sp2, ये सारे sp2, ठीक है, प्लेनर है। कार्बेनाइन रेजोनेंस में, ठीक है, इधर से भी इधर से भी, तो प्लेनर है। कॉन्जुगेशन है क्या? बिल्कुल है। प्लस सिंगल डबल, देखो आप ये बोलोगे सर कंप्लीट कॉन्जुगेशन चाहिए, कंप्लीट कॉन्जुगेशन नहीं, देखो यहां से चलूंगा तो प्लस बोलते ही मेरा, मैंने ये कार्बन काउंट कर लिया, सिंगल बोलते ही ये ले लिया, डबल बोलते ही ये ले लिया, तो यहां से तीन काउंट हो गए, प्लस ये आ गया, सिंगल अगेन ये आ गया, डबल ये आ गया, मतलब सभी रेजोनेंस में आ गए, सभी रेजोनेंस में आ गए। तो कॉन्जुगेशन बताओ जरा है। इधर भी वही नेगेटिव सिंगल डबल ऊपर से आ रहा है और नेगेटिव सिंगल डबल नीचे से आ रहा है, मतलब कॉन्जुगेशन कंप्लीट है। इधर भी सेम वही है, कॉन्जुगेशन प्लस सिंगल डबल, इधर से चल लो चाहे इधर से चल लो, सारे कार्बन काउंट होने चाहिए, भले ही दो डिफरेंट कॉन्जुगेशन में काउंट हो चलेगा। इधर भी भाई इधर से जा रहे हो negative single double single double यहां तक काउंट होगा और negative single double single double यहां तक काउंट होगा, मतलब सारे कॉन्जुगेशन में आ जाएंगे। पॉजिटिव चार्ज में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होते। पाई बॉन्ड कितने हैं? एक। कितने पाई इलेक्ट्रॉन? दो। तो मैं यहां लिख दूं दो पाई इलेक्ट्रॉन। दो पाई इलेक्ट्रॉन मतलब एरोमेटिक, फोर का मल्टीपल एंटी एरोमेटिक होता है अगर तीनों कंडीशन पास हो जाती है तो। यहां दो इसके, दो इसके, दो इसके, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन क्या होता है? एरोमेटिक। दो और दो चार, पॉजिटिव के इलेक्ट्रॉन काउंट नहीं करते, होते ही नहीं है तो कहां से करोगे, है ना, पॉजिटिव में इलेक्ट्रॉन होते ही नहीं है। इधर दो, दो चार, दो छह, दो आठ, एट पाई इलेक्ट्रॉन मतलब एंटी एरोमेटिक। तो कभी अगर डबल चार्ज का आ जाए तो डरना नहीं। कई लोग क्या डबल चार्ज में कॉन्जुगेशन में घबरा जाते हैं, कॉन्जुगेशन तो पूरा ही नहीं रहा। भैया आपको पूरे कॉन्जुगेशन की जरूरत नहीं है, आप ऊपर से चल लो और नीचे से चल लो, हर एक एटम कॉन्जुगेशन में आना चाहिए। ऊपर से चलोगे तो एक दो तीन आ गए, ठीक है अच्छी बात है, ये नहीं आ रहा था ऊपर से, ठीक, नीचे से तो आ रहा है ना, तो प्लस सिंगल डबल नीचे से चल लो, कोई दिक्कत नहीं। तो डबल चार्ज में कभी घबराना नहीं है, डबल चार्ज वाले कंपाउंड जो है वो एग्जिस्ट करते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं करते। आप बोलो sir plus plus repulsion minus minus repulsion, ऐसे मत करा करो भाई, कॉन्सेप्ट भी तो कुछ चीज होती है भाई। AROMATICITY एक और क्राइटेरिया है स्टेबिलिटी का, है ना, जो कि हम आगे अभी एक्सप्लोर करेंगे। तो आपको कोई भी कंपाउंड दे दे डबल चार्ज वाला, आपको घबराना नहीं है, सीधी सी बात है, ठीक है। बाकी तरीका मैंने सिखा दिया है, चलो इसको नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं और कुछ और क्वेश्चन देखते हैं, ध्यान से देखना जरा। क्या सभी साइक्लिक हैं? सामने से ही दिख रहा है भैया सभी साइक्लिक हैं, ठीक, क्लियर क्लियर है। प्लेनर है क्या? चेक करेंगे हाइब्रिडाइजेशन। सभी डबल बॉन्ड वाले कार्बन ये sp2 होते ही हैं। अब यहां गौर से देखना, नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है वो कॉन्जुगेशन में है, लोन पेयर सिंगल डबल, तो लोन पेयर रेजोनेंस में चला जाएगा, और अगर लोन पेयर रेजोनेंस में चला जाएगा मतलब ये डीलोकलाइज लोन पेयर हो गया, डीलोकलाइज लोन पेयर हो गया तो ये अब काउंट नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये पाई बन चुका होगा। तो तीन सिग्मा, एक दो तीन सिग्मा sp2, तो सभी कार्बन sp2 पहले से ही थे और नाइट्रोजन भी sp2 है, मतलब प्लेनर हो गया। यहां देखना जरा ध्यान से, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर तो बेटा दो हैं, लेकिन एक बार में एक ही जाएगा, या तो इसको यहां भेज दो या यहां भेज दो। वैसे इसको लोन पेयर को चाहे तो यहां भेज दो या यहां भेज दो, लेकिन एक बार में एक ही लोन पेयर जाएगा, दूसरा इसी के पास रहेगा। तो दो बॉन्ड ये हो गए और दो सिग्मा ये हो गए और एक लोन पेयर, दो सिग्मा और एक लोन पेयर मतलब सम तीन हो गया sp2 hybridisation. कभी अगर यहां ऑक्सीजन हटा के सल्फर भी लगा देना बेटा तो सल्फर में भी सेम यही होता है, है ना। तो साइक्लिक है, प्लेनर हो गया, डबल बॉन्ड वाले कार्बन तो sp2 थे ही। यहां देखना जरा ध्यान से, नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि लोन पेयर सिंगल डबल आप देख के सोचोगे कि अच्छा कॉन्जुगेशन कराते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ये लोन पेयर लोकलाइज होता है, इसी के पास रहता है। क्यों रहता है इसी के पास? क्योंकि ये लोन पेयर हाइब्रिड ऑर्बिटल में होता है। क्यों? नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन कैसे निकालोगे? एक सिग्मा, एक दो सिग्मा और एक लोन पेयर, मतलब सम तीन आ गया, हाइब्रिडाइजेशन sp2 हो गया, मतलब ये lone pair sp2 hybrid orbital में रहता है। और मैंने आपसे बोला भी था अगर तुम इस लोन पेयर को भेज के देख लो, चलो भेज लो, अगर तुम इसको भेजते हो तो नाइट्रोजन के अराउंड दो सिग्मा बॉन्ड काउंट होंगे। क्यों? ये तो पाई बन चुका होगा, और दो सिग्मा मतलब एसपी, एसपी मतलब लीनियर, लीनियर मतलब रिंग टूट जाएगी। मतलब नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में नहीं जाता, इसमें पायरिडीन है और ये पायरोल है, पहले भी मैं बता चुका हूं, ये पायरोल है, ये पायरिडीन है। तो इसका लोन पेयर जब रेजोनेंस में नहीं जाएगा तो इसी के पास रहेगा, लोकलाइज रहेगा, तो दो सिग्मा और एक लोन पेयर काउंट होगा, सम तीन आएगा आपका, मतलब ये भी प्लेनर होगा।
आगे बढ़ो, कॉन्जुगेशन है क्या? Lone pair single double single double, ठीक है, सभी पूरा कॉन्जुगेशन में। Lone pair single double single double पूरा कॉन्जुगेशन में। यहां लोन पेयर वाला कॉन्जुगेशन नहीं है, लेकिन double single double single double वाला तो है ना, इसका मतलब कॉन्जुगेशन तीनों में ही है। अब चेक करेंगे पाई बॉन्ड। पाई बॉन्ड मतलब पाई इलेक्ट्रॉन। यहां कितने पाई बॉन्ड? दो, दो पाई बॉन्ड के चार पाई इलेक्ट्रॉन, और लोन पेयर भी तो अंदर गया रिंग में, मतलब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन। मींस क्या बोलूंगा? एरोमेटिक। दो तो पाई बॉन्ड वाले हो गए, मतलब चार इलेक्ट्रॉन पाई बॉन्ड के, दो पाई बॉन्ड के और दो इलेक्ट्रॉन इसके। यहां देखना जरा, इसके पास लोन पेयर तो बेटा दो है, लेकिन जाता एक बार में एक ही है, तो दो बॉन्ड, दो पाई बॉन्ड के चार इलेक्ट्रॉन और लोन पेयर के दो, छह इलेक्ट्रॉन, मतलब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, अगेन एरोमेटिक। अगला इसका देखो लोन पेयर तो नहीं गया, लेकिन तीन पाई बॉन्ड के सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, ये भी क्या आएगा तुम्हारा? एरोमेटिक। समझ गए बात को? इस तरीके से चेक करना है, बहुत ही सिंपल चीजें हैं, बस आप देखते जाओ, मैं सब सिखा दूंगा आपको। नोट करो इसे। चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन देखो, ध्यान से देखना जरा क्या कह रहे हैं इसमें। अगला वाला क्या साइक्लिक है? यस है, बिल्कुल है, क्यों नहीं है, साफ साफ दिख रहा है, सभी साइक्लिक हैं, ठीक है। प्लेनर है क्या? चेक करेंगे। जब इसको देखेंगे तो इधर इस जगह ये sp3 हो गया, क्या हो गया ये sp3, तो ये प्लेनर नहीं होगा, कॉन्जुगेशन नहीं होगा, सीधे लिख देंगे क्या? नॉन एरोमेटिक, ज्यादा टेंशन नहीं लेनी। इधर आ जाओ, साइक्लिक था, ठीक है। प्लेनर है क्या? चेक करेंगे। कार्बोकेटाइन प्लेनर होता है, प्लेनर होता है, ठीक है, sp2 है, sp2, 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 sp2। अच्छा ऑक्सीजन के पास कितने लोन पेयर हैं? दो दो, लेकिन एक बार में एक ही जाता है, एक बार में एक ही जाएगा, तो ये तो कॉन्जुगेशन में चला गया एक, मतलब इसके पास एक सिग्मा, दो सिग्मा और एक लोन पेयर, मतलब सम क्या हो गया बेटा? तीन, सम तीन मतलब sp2 हो गया ये भी, मतलब सारा का सारा प्लेनर है। कॉन्जुगेशन है क्या? देखो lone pair single double, lone pair single double, इसको मैं दोनों जगह काउंट कर सकता हूं, है ना, ठीक है। इधर से देखोगे plus single double plus single double, मतलब ओवरऑल सभी लोग कॉन्जुगेशन में आ रहे हैं, कार्बन हो चाहे ऑक्सीजन हो, कॉन्जुगेशन में आ रहे हैं। हमारे लिए फिर से ध्यान सुनो, हमारे लिए ये जरूरी नहीं है कि एक बार में कॉन्जुगेशन स्टार्ट हो तो पूरा रिंग में घूम जाए, ऐसा नहीं है। आपको इंडिविजुअल कॉन्जुगेशन भी काउंट करना पड़ सकता है। जैसे यहां देखो लोन पेयर सिंगल डबल यहीं तक गए, फिर लोन पेयर सिंगल डबल यहीं तक गए, ऊपर से चले प्लस सिंगल डबल नीचे तक आ गए, प्लस सिंगल डबल नीचे तक, मतलब हर एक एलिमेंट काउंट होना चाहिए किसमें? कॉन्जुगेशन में। किसका? रिंग का, चाहे कॉन्जुगेशन आपको दो डिफरेंट ही क्यों ना लेने हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले वाले में भी सेम यही कॉन्जुगेशन है भाई, नीचे से ऑक्सीजन का लोन पेयर आएगा, दो है लेकिन एक आएगा, और ऊपर से इसका lone pair negative single double ये मिलेगा। यहां तो डबल बॉन्ड का कॉन्जुगेशन है, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर तो है लेकिन ये कॉन्जुगेशन में नहीं जाते हैं, अभी बताया था मैंने आपको, तो इसमें भी कॉन्जुगेशन है, ठीक है, और प्लेनर भी है, मतलब कॉन्जुगेशन भी है और प्लेनर भी है। चेक कर लो आप, देखो ये जो कार्बेनाइन है नेगेटिव चार्ज है, ये डीलोकलाइज है तो sp2 होता है, और यहाँ लोन पेयर दो सिग्मा sp2, यहाँ लोन पेयर दो सिग्मा sp2। ठीक है भाई, कमेंट करेंगे। चलो ये सारी चीजें पा-, पास हो रही हैं तो बस अगला आपको आंसर ही लिखना सीधे। दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, मतलब एरोमेटिक सीधा। अगला दो, दो चार, दो छह, और इसके भी दो काउंट होंगे, क्यों? ये भी कॉन्जुगेशन में आ रहा है ना, आठ, एट पाई इलेक्ट्रॉन, क्या हो गया? एंटी एरोमेटिक, दो दो चार दो छह दो आठ, ठीक है। इसके सिर्फ डबल बॉन्ड के काउंट होंगे, पाई बॉन्ड के दो दो चार दो छह, पाई बॉन्ड के छह, नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में नहीं जा रहा है तो वो क्यों काउंट करोगे? एरोमेटिक, सिंपल, बिल्कुल सीधी सी कहानी है। बना लोगे क्वेश्चन? चलो कुछ और करवा देता हूं मैं, ठीक है, नोट करो। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, थोड़े से और ट्विस्ट कर देते हैं क्वेश्चन में। ध्यान से देखना जरा इसमें क्या कह रहे हैं आपसे। साइक्लिक है क्या तीनों? यस है, ये भी है, ये भी है और ये भी है। प्लेनर है क्या चेक करेंगे। sp2, sp2, ये इसके पास दो दो लोन पेयर हैं, लेकिन एक बार में एक ही लोन पेयर जाएगा, ठीक है, तो मैं एक ही बना रहा हूं। इसके पास कोई लोन पेयर नहीं, वैकेंट ऑर्बिटल, और इसके पास दो लोन पेयर है लेकिन मैं एक बना रहा हूं। देखना, lone pair single double conjugation है, इसका मतलब ये sp2 हो गया, ये भी sp2, ये sp2, ये sp2, ये sp2, planar हो गया। यहां देखो sp2, सभी sp2 है, क्यों? एक ही सिग्मा, एक ही सिग्मा और एक ही सिग्मा H वाला, ऐसे यहां पर भी है तीन सिग्मा sp2। इधर देखो जरा, एक ही सिग्मा, एक ही सिग्मा और इसके पास लोन पेयर होगा, तो इन नाइट्रोजन के पास क्या क्या है, एक एक लोन पेयर है, और ये लोन पेयर कॉन्जुगेशन में नहीं जाएंगे, क्यों? डबल बॉन्डेड नाइट्रोजन के पास है। इसके पास एक लोन पेयर है लेकिन ये कॉन्जुगेशन में जाएगा, तो ये sp2 ये जाएगा, बाकी कोई नहीं जाएंगे, ठीक है, तो ये भी sp2 हो गए। कॉन्जुगेशन चेक करो, लोन पेयर सिंगल डबल, मतलब ये काउंट हो गया, ये काउंट हो गया, ये काउंट हो गया। लोन पेयर सिंगल डबल, तो ये भी काउंट हो गया। लोन पेयर के साथ वैकेंट ऑर्बिटल एडजेसेंट वाला, अब ध्यान से देखो जरा, वैकेंट ऑर्बिटल के पास में क्या है, लोन पेयर है, मतलब ये भी तो कॉन्जुगेशन ही होता है, इधर से भी है इधर से भी, मतलब सभी जगह कॉन्जुगेशन है। इधर double single double single double alternate, इधर lone pair single double single double, ठीक है, सभी जगह कॉन्जुगेशन है। अब चेक करेंगे पाई इलेक्ट्रॉन, ध्यान से देखना जरा, दो इसके, दो इसके और दो इसके, इसके पास तो होते नहीं है, तो छह पाई इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, एरोमेटिक। इधर देखना, पाई बॉन्ड की ले लो, दो, दो चार और दो छह, छह पाई इलेक्ट्रॉन एरोमेटिक। कई लोगों को कंफ्यूजन होता है, सर इसके नहीं काउंट करेंगे, अरे भैया इधर लोन पेयर थोड़ी है, बोरॉन के पास नेगेटिव चार्ज तो तब आता है ना जब ऑक्टेट कंप्लीट कर लेता है अपना, तो उसके बाद उसके पास कोई लोन पेयर वगैरह थोड़ी बचता है। इधर देखो जरा, दो इसके काउंट करेंगे, दो इसके पाई बॉन्ड के, दो इसके, तो कितने हो गए, दो दो चार दो छह, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन एरोमेटिक। कई लोग यहाँ क्या गलती करते हैं, ये वाले लोन पेयर भी काउंट करने लगते हैं, अरे भैया ये लोन पेयर तो लोकलाइज लोन पेयर है, डीलोकलाइज तो ये है ना, ये लोकलाइज है इसी के पास है, ये डीलोकलाइज है, ठीक है। इस तरीके से चेक करना आपको, नोट करो फिर और करेंगे।
चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, कुछ इस टाइप के क्वेश्चन कर लेते हैं जिसमें आपको डबल बॉन्ड वो लगा के दे देंगे। ध्यान से देखना जरा, आपको करना क्या है, अगर ऐसा डबल बॉन्ड लगाओ ना तो इसको तोड़ लो। क्या करो, इसको तोड़ लो। तो इसको आप ऐसे तोड़ोगे तो यहां नेगेटिव और यहां क्या आ जाएगा, पॉजिटिव। ये एक बॉन्ड टूटने के बाद, ठीक है, ऐसा दिखेगा आपको। तो एक बॉन्ड टूटने के बाद आपको ऐसा दिखेगा। यहां भी इसको तोड़ लो बॉन्ड को, यहां माइनस और यहां प्लस कर लो, इसको तोड़ लो, यहां माइनस और यहां प्लस कर लो। अब बाहर की टेंशन नहीं लेनी, बस रिंग की टेंशन लेनी है, ठीक है। तो यहां जो रिंग दिख रही है वो देखो, रिंग की टेंशन लेनी है ये, ठीक है। यहां जो रिंग दिख रही है वो देखो, रिंग देखना आपको है ना, बाहर की टेंशन नहीं लेनी। यहां जो रिंग दिख रही है वो देखो, मतलब बाहर वाला ओ नेगेटिव है उसके बारे में नहीं सोचना। अब देखना जरा, इस रिंग को जब आप देखोगे तो साइक्लिक है, पहली बात तो देखो सभी जगह टिक कर दो, सभी साइक्लिक है, ये तो हमें समझ में आ गया। प्लेनर है क्या ये देखने के लिए क्या करोगे, यहां पर ध्यान से देखो, यहां क्या है, प्लस sp2, इसका दो लोन पेयर होता है लेकिन एक तो जाएगा कॉन्जुगेशन में, ठीक है। तो ये sp2, बाकी डबल बॉन्ड वाले sp2 होती है, कॉन्जुगेशन है ही, लोन पे सिंगल डबल, लोन पे single double, plus single double, plus single double, ठीक है, सही है। तो प्लेनर हो गया, कॉन्जुगेशन हो गया। अब पाई इलेक्ट्रॉन कैसे काउंट करोगे, दो इसके, दो इसके और दो इसके, ये वाले काउंट नहीं होंगे, क्यों, वो तो ऑक्सीजन पे चले गए। रिंग में देखना तुम्हें कितने हैं, कई लोग क्या करते हैं, दो दो चार दो छह दो आठ, वाह मजा आ गया, ऐसे नहीं, दो दो चार दो छह बस, क्योंकि वो तो यहां चले गए ना ऊपर, जो पाई बॉन्ड तोड़ा आपने तो ऊपर नेगेटिव आ गया, वो इलेक्ट्रॉन ऊपर चले गए। इसका मतलब है इस रिंग में इन्वॉल्व कितने हो रहे हैं, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, मतलब आंसर क्या होगा, एरोमेटिक होगा, ठीक है। अगला देखना, सेम यही लगाना है यहां, देखो lone pair single double single double, और यहां जब प्लस आएगा तो plus single double single double, conjugation भी है और सभी जगह प्लेनरिटी भी है। दो इसके, दो इसके और दो इसके, ये वाले तो इस पे चले गए ऑक्सीजन पे, मतलब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, आरोमेटिक, बहुत आसान है। इसका देखना जरा, ये वाला तो हम पहले भी कर चुके हैं, फोर पाई इलेक्ट्रॉन वाला, इतना पार्ट, अगर ये नहीं होता प्लस लगा होता ये कर चुके हैं अपन, है ना। तो फोर पाई इलेक्ट्रॉन क्या आ जाएगा, एंटी एरोमेटिक, सिंपल। समझ गया बात को, AROMATICITY नोट करो फिर और करेंगे। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, थोड़े से डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन आप देखना। जब कभी भी आपको, जब कभी भी आपको बेंजीन डेरिवेटिव दे दिए जाएं, मतलब बेंजीन से और रिंग जोड़ दी बेंजीन जैसी, जैसे इसको नेफ्थलीन बोलते हैं, एंथ्रासीन, फिनेंथलीन, इस टाइप के नाम होते हैं इनके, है ना, पायरीन वगैरह। आप ध्यान से देखना जरा, इसमें कैसे चेक करते हो, आपको ये पता है ना एक बेंजीन रिंग तो एरोमेटिक होती है, ये तो पक्का है ना, तो उससे कनेक्टेड दूसरी रिंग भी एरोमेटिक होगी, ये भी कंफर्म होना चाहिए। जैसे इसमें देखेंगे जरा ध्यान से, ये बेंजीन रिंग, और इधर से भी तो बेंजीन है, देखो, तो दोनों ही क्या है, एरोमेटिक, मतलब ओवरऑल सिस्टम क्या होगा, एरोमेटिक। ऐसा मैं यहां पर प्लेनरिटी वगैरह और बाकी सारी चीजें चेक नहीं कर रहा हूं क्योंकि सभी प्लेनर ही है, है ना। कुछ ना कुछ एक नई चीज भी आएगी, वो भी आप समझना ध्यान से। यहां देखो जरा, आप बोलोगे सर ये बेंजीन दिख रही है, अच्छी बात है, इधर से भी हमें थोड़ी थोड़ी बेंजीन दिख रही है, लेकिन यहां से बेंजीन तो नहीं दिख रही। अरे भैया बेंजीन हो चाहे नेफ्थलीन हो चाहे एंथ्रासीन हो, पाई बॉन्ड रोटेट कर जाते हैं डबल सिंगल में और सिंगल डबल में। resonating structure बनाना सिखाए थे ना आपको, ए एक रिंग को ए मान लो, एक रिंग को बी मान लो, वो यही तो था। मतलब ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, ठीक है। इसका मतलब आप क्या चेक करो, सीधे पाई बॉन्ड चेक करो, तो दो दो चार दो छह, मतलब पाई बॉन्ड देखोगे तो एक दो तीन चार पांच छह सात, सात का डबल कितना, फोर्टीन, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन मतलब एरोमेटिक। ऐसे यहां देखो जरा, one two three four five six seven, seven मतलब फोर्टीन, भाई सेवन पाई बॉन्ड मतलब फोर्टीन इलेक्ट्रॉन मतलब एरोमेटिक। बाकी सारे प्लेनरिटी, साइक्लिक, कॉन्जुगेशन सब कंडीशन फुलफिल है। यहां देखना जरा, वन एक पाई, दो पाई, तीन पाई, चार पांच छह सात आठ, आठ का डबल सोलह, सोलह मतलब एंटी एरोमेटिक। बस यहीं फंस गए <laughs> बस यहीं फंस गए आप। अब ध्यान से देखना जरा, आप बोलोगे सर दो, ठीक है, मतलब एक पाई बॉन्ड, दो पाई बॉन्ड, ओके, तीन पाई बॉन्ड, चार पाई बॉन्ड, पांच पाई बॉन्ड, छह पाई बॉन्ड, सात पाई बॉन्ड और आठ पाई बॉन्ड, सही है। मतलब एट पाई बॉन्ड के कितने इलेक्ट्रॉन, सिक्सटीन, मतलब फोर का मल्टीपल तो एंटी एरोमेटिक। अब यहां फंस जाओगे, इसलिए मैं आपको नया कॉन्सेप्ट यहां इंट्रोड्यूस कर रहा हूं। इसका नाम है पेरीफेरल कॉन्जुगेशन। क्या बोलते हैं इसको, पेरीफेरल कॉन्जुगेशन। ध्यान से समझना जरा, पेरीफेरल कॉन्जुगेशन। जब कभी भी आपके पास एक से ज्यादा रिंग आ जाए, फ्यूज्ड रिंग, ठीक है, जैसे इस टाइप की ये फ्यूज है एक दूसरे से, मतलब दो रिंग आए, तीन रिंग आए, चार रिंग आए, तो उसमें पेरीफेरल कॉन्जुगेशन का कॉन्सेप्ट लगता है। उसमें क्या होता है, आप सरफेस पे चेक कर लो इसके कंपाउंड के। जैसे मैं यहां से शुरू कर रहा हूं, देखना, double single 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 double, ये इसका मतलब इस वाले बीच वाले पाई बॉन्ड का तो कोई लॉजिक ही नहीं है। बीच वाले पाई बॉन्ड का लॉजिक इसलिए नहीं है क्योंकि AROMATICITY में जो हम कंपाउंड डिफाइन करते हैं वो हम इस तरीके से डिफाइन करते हैं कि लूप बनना चाहिए। जैसे जितने भी अपन ने पीछे, इसके पीछे जो एग्जांपल किए तो उसमें एक एक रिंग थी सब में, तो उसमें तो ऑलरेडी लूप बन ही रहा था सभी जगह, ठीक है। लेकिन अगर एक से ज्यादा रिंग आ जाए तो आपको फिर पेरीफेरल कॉन्जुगेशन पे चलना है, लूप बना के देखना है। तो जितने भी सरफेस पर इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं वो चेक कर लो। तो एक पाई बॉन्ड, दो पाई बॉन्ड, तीन पाई बॉन्ड, चार पाई बॉन्ड, पांच पाई बॉन्ड, छह पाई बॉन्ड और सात, सात का डबल कितना, फोर्टीन। अब बोलोगे yes sir, yes sir, aromatic. बीच वाले पाई का कोई मतलब नहीं। जैसे यहां मैंने बीच में पाई नहीं लगाया, बीच में पाई नहीं लगाया, मत लगा रहने दो। आपको क्या करना है, पेरीफेरल कॉन्जुगेशन चेक कर लो, आ रहा है क्या पूरा कॉन्जुगेशन? यस, देखो झमाझम कॉन्जुगेशन आ रहा है, देखो बीच में कोई मतलब नहीं है। आप बोलोगे सर ये दोनों का हाइब्रिडाइजेशन बताना जरा, मैं बोलूँगा sp3। अरे sp3 hybridise तो हैं, लेकिन पेरिफेरल कॉन्जुगेशन की वजह से AROMATICITY आती है इसमें, ये ध्यान रखना। तो अगर एक रिंग होती है उसमें अगर sp3 आ जाता तब तो हम नॉन एरोमेटिक बोल देते। अगर एक से ज्यादा रिंग है उनमें कहीं अगर sp3 दिख रहा है तो आप देख के मत बोल देना नॉन एरोमेटिक, ध्यान रखना। पेरिफेरल कॉन्जुगेशन नाम की भी एक चीज होती है। अब देखो जरा ध्यान से, चाहे यहां बीच में पाई लगाओ या मत लगाओ, ये एरोमेटिक ही रहेंगे। क्यों? अगेन 14 पाई इलेक्ट्रॉन हो गए। समझना बात को, यहां आ जाओ, इधर देखना, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये सब sp3 है, सब sp3 है, लेकिन फिर भी एरोमेटिक होता है ये। क्यों? पेरिफेरल कॉन्जुगेशन। देखो यहां से शुरू करते हैं, मान लो double single double single double single double single double single double, चले जाओ चले जाओ चले जाओ चले जाओ। देखो पेरिफेरल कॉन्जुगेशन आपको मिल रहा है। कितने पाई बॉन्ड? 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 इंटू टू कितना होता है? बहुत बढ़िया, 18। वाह, क्या बोलोगे? एरोमेटिक। ऐसे चलना है आपको, पेरीफेरी पे चलो। यहां आ जाना जरा, double single double single double single double single double single double, peripheral, भले ही sp3 हो कोई दिक्कत नहीं। 1 2 3 4 5 का डबल 10, 10 मतलब एरोमेटिक। ऐसे चलना है, समझ रहे हो? यहां से लेकर ये सारे पेरिफेरल कॉन्जुगेशन के क्वेश्चन है। अगला देखो जरा, यहां शुरू करें, double single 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 double. कितने पाई बॉन्ड? 1 2 3 4 5 6 7 8 का डबल, 8 का डबल 16, 16 मतलब एंटी एरोमेटिक। ऐसा पेरीफेरी पे चलना है। इसका मतलब क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं, चाहे एरोमेटिक हो, चाहे एरोमेटिक हो, चाहे एंटी एरोमेटिक हो, लूप बनेगा। लूप मतलब ऐसा रिंग जैसी बन रही है ना, लूप बनेगा, बिल्कुल बनेगा। तो एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक में लूप बनता है। नॉन एरोमेटिक कब होता? जब एक रिंग हम लेते थे उसमें कहीं sp3 आ जाएगा तो लूप नहीं बनेगा, कॉन्जुगेशन नहीं आएगा, तो उसमें लूप नहीं बनता। समझ रहे लूप वाली बात मैं क्या कह रहा हूं? नॉन एरोमेटिक में लूप नहीं बनता, एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक में लूप बनता है। एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक में लूप बनता है, नॉन एरोमेटिक में लूप नहीं बनेगा। अब आप समझना बात को, ये भले ही sp3 थे, लूप बनने के कारण ये AROMATICITY आ गई थी इसमें। अब क्लियर कॉन्सेप्ट थोड़ा सा। आप बोलोगे सर ये sp3 है, मैं बोलूंगा यस। तो मैं आपसे पूछूंगा लूप बन रहा है कि नहीं बन रहा है? आप बोलोगे हाँ सर पेरीफेरी पे लूप बन रहा है। बस तो आप डिसाइड कर लो कि एरोमेटिक है कि एंटी एरोमेटिक है। समझना बात को, है ना? तो इस बात को लिख लें क्या यहाँ पे, अच्छी लग रही है बात ये। एम आई स्टार लिखो, aromatic and anti aromatic compounds में, इंग्लिश वाली हिंदी जो लिखते हो, aromatic and anti aromatic compounds में लूप बनता है। Aromatic and anti aromatic compounds में लूप बनता है, नॉन एरोमेटिक में लूप नहीं बनता।
नॉन एरोमेटिक में लूप नहीं बनता, ठीक है। तो ये वाली बात थी। चलो आगे चेक करें, आ जाओ जरा। नेगेटिव सिंगल डबल, तो ये भी कॉन्जुगेशन में आ गया। देखो negative single double, single double, single double, single double, single double, ये कॉन्जुगेशन में यहां से चल लो चाहे यहां से चल लो, इसका मतलब पूरा पेरिफेरल कॉन्जुगेशन। तो दो इलेक्ट्रॉन इसके, दो, दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, दो बारह, अगेन एंटी एरोमेटिक लूप बन रहा था ना। अगला देखो negative single double, single double, single double, single double, single double, negative, again loop बन रहा है। दो इसके, दो इसके, चार, दो छह, दो आठ, दो दस, एरोमेटिक। इस तरीके से चेक करना है। यहां जो था ये लूप पूरा बन रहा था, लूप पूरा बन रहा था, भले ही ये sp3 हो, लूप बनना चाहिए। जैसे यहां ये sp3 था, यहां ये सब sp3 थे, तो भले ही sp3 हो लेकिन अगर लूप बन रहा है तो वो AROMATICITY में आ जाते हैं, मतलब या तो वो एरोमेटिक होते हैं या एंटी एरोमेटिक होते हैं। समझ रहे हो बात को? इसलिए ये थोड़े से इंपॉर्टेंट टाइप के होते हैं पेरिफेरल कॉन्जुगेशन वाले। इनमें सब में लूप बनता है, इसलिए यहां पर sp3 होने से कोई फर्क नहीं पड़ता AROMATICITY, मतलब एरोमेटिक या एंटी एरोमेटिक दो में से कोई एक हो सकते हैं ये, है ना। चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ध्यान से देखना जरा। कभी कभी ऐसे दो रिंग जोड़ देते हैं, बीच में एक डबल बॉन्ड लगा देते हैं, ठीक है। ऐसे दो रिंग लगा दी और बीच में डबल बॉन्ड लगा दिया। तो अब हमें कैसे करना है, बहुत ध्यान से देखना। आपको बीच वाला बॉन्ड ब्रेक करना है। अब बीच में कितने बॉन्ड हैं, दो, एक सिग्मा एक पाई। तो पाई ब्रेक करना है आपको। कैसे ब्रेक करोगे, ध्यान से देखना। आप इसको ऐसे ब्रेक करो कि दोनों रिंग एरोमेटिक बन जाए। आपको यह सोचना है कि मुझे दोनों रिंग एरोमेटिक बनानी है, दोनों रिंग एरोमेटिक बनानी है, तो कैसे करोगे आप? अगर मैं इस बॉन्ड को ऐसे तोड़ दूं तो ध्यान से देखना कैसा दिखेगा आपको। यह दिखेगा आपको ऐसा, ऊपर पांच की रिंग आएगी और नीचे सात की रिंग आएगी ऐसा। और जब बॉन्ड को ऐसे तोड़ोगे तो ऊपर क्या आएगा, माइनस, और नीचे क्या आएगा, प्लस। और ये दोनों इंडिविजुअल रिंग हम कर चुके हैं पीछे। देखो जरा पीछे आप ध्यान से, सात की रिंग में, सेवन की रिंग में पॉजिटिव चार्ज, ये एरोमेटिक होता है, और पांच की रिंग में नेगेटिव चार्ज, ये एरोमेटिक होता है, क्योंकि यहां भी सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं और यहां भी सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं, मतलब ये रिंग भी एरोमेटिक और ये रिंग भी एरोमेटिक। आपको बॉन्ड ऐसे तोड़ना है कि दोनों रिंग एरोमेटिक बन जाए, तो कंपाउंड एरोमेटिक हो जाएगा। इसमें देखो जरा, अगर मैं इसमें बॉन्ड को ऐसे तोड़ूं तो अगेन देखना जरा, ऊपर पांच मेंबर रिंग नेगेटिवली चार्ज बन गई, नीचे तीन member ring negatively positively charge बन गई, सॉरी, है ना। तो ऊपर पांच मेंबर रिंग और नीचे थ्री मेंबर रिंग, ऊपर वाली रिंग क्या बनेगी, नेगेटिवली चार्ज, और नीचे वाली क्या बनेगी, पॉजिटिवली चार्ज। अब देखना जरा, तीन की रिंग में प्लस चार्ज वाला एरोमेटिक होगा, तो ये रिंग एरोमेटिक हो गई और ये फाइव वाली रिंग भी तो एरोमेटिक हो गई, इसमें है सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स और इसमें कितने हैं टू पाई इलेक्ट्रॉन्स, दोनों ही क्या हैं, एरोमेटिक है। समझ गए? तो आपको बीच वाला बॉन्ड इस तरीके से ब्रेक करना है कि दोनों रिंग एरोमेटिक मिलें, ठीक है। अगला देखना जरा, कभी अगर ऐसा आ जाए आपके पास कार्बोकैटायन कार्बेनाइन अलग से ऊपर रिंग के बाहर लगा दिए, तो ध्यान से देखना जरा, positive single double single double पूरा कॉन्जुगेशन चल रहा है आपका, है ना। और वैसे भी आपको सिर्फ रिंग देखनी है, क्या देखनी है, रिंग, ऊपर वाले से मतलब नहीं है। आप क्या देखो, सिर्फ रिंग देखो, ऊपर वाले से मतलब नहीं है। देखो जरा, क्या ये रिंग एरोमेटिक है? यस। क्या ये रिंग एरोमेटिक है? यस। अब आप कई लोग यहां गलती ये करते हैं, sir negative single double single double, ये कॉन्जुगेशन जब चलेगा तो नेगेटिव मतलब यहां लोन पेयर होगा और ये कॉन्जुगेशन करता है, बिल्कुल करता है। और जब ये कॉन्जुगेशन करेगा तो रिंग में ओवरऑल इलेक्ट्रॉन आठ होने चाहिए, आठ नहीं है, बहुत ध्यान से देखो, ये जो दो इलेक्ट्रॉन है वो तो सिर्फ बाहर ही रहेंगे ना, क्यों? लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट होगा तो रिंग के बाहर होगा, ये डबल रिंग के बाहर डबल होगा। इसका मतलब इस रिंग में ओवरऑल कितने इलेक्ट्रॉन घूमेंगे? ओवरऑल तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन ही घूमेंगे भैया, और यहां तो इलेक्ट्रॉन होते नहीं है पॉजिटिव में, तो यहां भी सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, इसलिए एरोमेटिक है ये। बहुत ध्यान से देख लो इसको। कई लोग इसमें गलती करते हैं कि सर यहां का जो लोन पेयर है वो अगर रेजोनेंस में है तो टोटल आठ इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, ऐसा नहीं है। एट अ टाइम रिंग में छह ही इलेक्ट्रॉन रहेंगे, वो जो लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट होगा वो रिंग के बाहर होगा। समझ गए बात को? तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन करना है, ठीक है। नोट करो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, तीन फाइनल क्वेश्चन और डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद फिर एप्लीकेशन ऑफ AROMATICITY पे चलेंगे। बहुत ध्यान से देखना जरा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, इसको बोलते हैं एजुलीन। क्या बोलते हैं? एजुलीन। चेक करें जरा एरोमेटिक है क्या, ध्यान से देखो जरा, पेरिफेरल कॉन्जुगेशन आ रहा है, दो दो चार दो छह दो आठ दो दस इलेक्ट्रॉन है और सारे sp2 है, प्लेनर है, सारी चीजें अच्छी हैं, मतलब टेन पाई इलेक्ट्रॉन आ गया, मींस एरोमेटिक हो गया। अब इसके बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि ये जो कंपाउंड है ये पोलर कंपाउंड होता है, क्यों होता है, ध्यान से देखना। इधर आप सेवन मेंबर रिंग देख रहे हो, इधर आप फाइव मेंबर रिंग देख रहे हो, है ना। तो ये जो सेवन मेंबर रिंग है, ये जो सेवन मेंबर रिंग है, ध्यान से देखो, इसमें प्लस और फाइव मेंबर रिंग में माइनस आप बना सकते हो। कैसे? आप बॉन्ड को ब्रेक कर लो। कैसे ब्रेक कर लो? मान लो इस बॉन्ड को मैं ब्रेक करता हूं ऐसे, यहां माइनस यहां प्लस, और ये नेगेटिव सिंगल डबल रेजोनेंस करके यहां नेगेटिव आ जाएगा। इसका मतलब आप एक तरीके से ऐसा बना सकते हो, कैसा, कि एक रिंग पांच मेंबर रिंग हो और नेगेटिव हो, और एक रिंग सात मेंबर रिंग हो और पॉजिटिव हो, ठीक है। तो इसमें पॉजिटिव चार्ज घूम रहा है और इसमें नेगेटिव चार्ज घूम रहा है, ठीक है। तो मैं इसको इस तरीके से ही बना सकता हूं। अगर मुझे इसका हाइब्रिड बनाना है तो मैं ऐसे दिखाऊंगा, इसमें नेगेटिव चार्ज घूम रहा है, सॉरी पॉजिटिव चार्ज घूम रहा है, और इसमें नेगेटिव चार्ज घूम रहा है। तो ये दो रिंग जो है वो पोलर है। पॉजिटिव और नेगेटिव आयन जब भी एक साथ एग्जिस्ट करते हैं किसी कंपाउंड में तो इसको बोलते हैं ज्विटर आयन। क्या बोलते हैं बेटा? Zwitter ion. पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज घूम रहे हैं तो ये ज्विटर आयन है। इसका एक आइसोमर होता है नेफ्थलीन। नेफ्थलीन क्या होता है? नॉन पोलर, जबकि ये कंपाउंड होता है पोलर। क्यों? क्योंकि इसमें चार्ज आता है, नेफ्थलीन में चार्ज नहीं आता है। तो अगर मैं पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जाऊं तो डायरेक्शन कुछ ऐसी बनेगी डाइपोल की, इसका मतलब कंपाउंड होता है पोलर, और पोलर कंपाउंड होने के साथ साथ ये रिएक्टिव भी होता है, और ये ब्लू कलर का होता है, ध्यान रखना ब्लू कलर का होता है, और इसका डाइपोल पोलर है मतलब डाइपोल मोमेंट क्या है? नॉन जीरो, ठीक है, और ब्लू कलर इसका होता है। तो ध्यान रखना एजोलिन पोलर कंपाउंड होता है, seven member ring positively charge, five member ring negatively charge होती है। हम इस तरीके से पॉजिटिव नेगेटिव दिखा सकते हैं। ऐसे गोले के अंदर पॉजिटिव लिखने का मतलब है किसी एक कार्बन पर पॉजिटिव लगा दो और अल्टरनेट डबल लगा दो। जैसे मैं एक, अगर इसमें से एक रिंग लेके समझाऊं, जैसे मान लो ऐसा लिखा होता तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि कोई एक रिंग जो है इसमें कोई एक कार्बन जो है वो नेगेटिवली चार्ज है और अल्टरनेट डबल है, तो positive negative single double single double घूम रहा है नेगेटिव चार्ज, तो इस तरीके से घुमा देते हैं इसको, मतलब ऐसे गोला बना के अंदर नेगेटिव लिखने का मतलब ये होता है। जैसे एक और एग्जांपल देखो, अगर मैं इसकी इंडिविजुअल सेवन मेंबर रिंग के बारे में बताऊं तो एक्चुअल में ये ऐसा है, जो ऐसा लिखा है ना गोले के अंदर पॉजिटिव, इसका मतलब है किसी एक कार्बन पर आप क्या लगा दो, प्लस, और अल्टरनेट डबल लगा दो, तो इसका मतलब यही है, ठीक है। तो इस तरीके से होता है, ध्यान रखना ब्लू कलर का है, पोलर है, और डाइपोल मोमेंट इसका नॉन जीरो होता है, ठीक है, रिएक्टिव होता है ये। अगला क्वेश्चन देखना जरा, इसके बारे में बताओ क्या AROMATICITY चेक करनी है, बताना जरा। लोन पेयर इसके पास है और लोन पेयर इसके पास है, तो ये लोन पेयर तो रेजोनेंस में जाएगा नहीं, लोन पेयर सिंगल डबल ऐसा कुछ दिख नहीं रहा, मतलब ये डबल बॉन्डेड नाइट्रोजन पे लोन पेयर, तो ये रेजोनेंस में नहीं जाएगा। इसका एक लोन पेयर रेजोनेंस में जाएगा, तो ओवरऑल कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, दो, दो चार, दो छह, तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन होने की वजह से एरोमेटिक है। बाकी सारी चीजें फुलफिल हो रही हैं, साइक्लिक भी है, सबका हाइब्रिडाइजेशन एटम का sp2 है, प्लेनर भी है, और कॉन्जुगेशन तो दिख ही रहा है आपको, है ना। अगला एक बहुत इंपॉर्टेंट है बेंजाइन, ध्यान से देखना जरा, बेंजाइन, इसको बेंजाइन बोलते हैं, बेंजीन में डबल होता है, बेंजाइन में ट्रिपल होता है। अब आप बोलोगे सर अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो इसका हाइब्रिडाइजेशन sp होना चाहिए, और इसका हाइब्रिडाइजेशन sp होना चाहिए तो ये 180 एंगल होना चाहिए, तो रिंग टूट जानी चाहिए, जबकि ऐसा नहीं होता। ध्यान से देखना जरा, जरूरी नहीं कि ट्रिपल दिखे तो sp हाइब्रिडाइजेशन ही हो। बेंजाइन एक्चुअल में ऐसे एग्जिस्ट करता है, बेंजाइन जो होता है वो ऐसा होता है, अल्टरनेट डबल तो होते ही हैं इसमें, और यहां पर किस जगह, इस जगह sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल की पुअर ओवरलैपिंग होती है, sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल की पुअर ओवरलैपिंग होती है। क्यों? अगर पाई बॉन्ड बनना चाहिए तो ओवरलैपिंग ऐसी होनी चाहिए ना, प्योर पी की ओवरलैपिंग से पाई बनता है, जबकि यहां ऐसा पहली बार आपके सामने हो रहा है पूरी जिंदगी में कि sp2 हाइब्रिड भी पाई बना रहे हैं। तो ये ऑर्बिटल कौन से हैं, sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं। कौन से हैं ये, sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं, और ये क्या है, पुअर ओवरलैपिंग है, बहुत ही पुअर ओवरलैपिंग है, पुअर ओवरलैपिंग है, ठीक है।
तो ये बहुत ही पुअर ओवरलैपिंग होती है sp2 sp2 hybrid की। अगर आपसे बोलें इन सभी कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन बताओ तो all six carbons, all six carbons are sp2 hybridized. ध्यान रखना ये sp2 hybridized. कई लोग क्या है गलती करते हैं क्या कि सर ये sp2, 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 sp2 चार हो गए और ये दो sp हो गए, ऐसा नहीं है, ये सारे के सारे sp2 hybridise होते हैं। क्यों? क्योंकि sp2 hybrid orbital से यहां पर पुअर ओवरलैपिंग से पाई बनता है, ठीक है। तो बहुत वीक पाई बॉन्ड होता है क्योंकि पुअर ओवरलैपिंग हो रही है, तो ये ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये वाला और ये वाला, ठीक है। चलो इसको नोट करो, फिर अपन चलते हैं एप्लीकेशन पे। अब आपके सामने कोई भी कंपाउंड आ जाए दुनिया का AROMATICITY चेक करने का, तो आप चेक कर सकते हो कि कौन सा एरोमेटिक है, कौन सा नॉन एरोमेटिक है और कौन सा एंटी एरोमेटिक है, ठीक है। और एक बात और ध्यान रखना, जो एंटी एरोमेटिक कंपाउंड्स होते हैं वो रूम टेम्परेचर पर अनस्टेबल होते हैं, ये ध्यान रखना। इस टाइप का क्वेश्चन एक बार जेई में आ चुका है, which of the following is oblique are unstable at room temperature, ऐसा क्वेश्चन उन्होंने पूछा था, और जो एंटी एरोमेटिक थे वो उसके आंसर थे। मतलब anti aromatic compound room temperature पर अनस्टेबल होते हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। चाहो तो यहां पर लिख लो एम आई स्टार बना के, लिखो जरा क्या बोल रहा हूं मैं। Anti aromatic compounds are, anti aromatic compounds are unstable at room temperature. Anti aromatic compound room temperature पर अनस्टेबल होते हैं। Anti aromatic compounds are unstable at room temperature, unstable at room temperature, ठीक है। तो चलो इसको नोट करो, फिर अपन स्टार्ट करते हैं इसके एप्लीकेशन। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं और एप्लीकेशन स्टार्ट करते हैं AROMATICITY के। बहुत ही सिंपल सिंपल सी चीजें हैं। एप्लीकेशन स्टार्ट करने से पहले आप स्टेबिलिटी के बारे में समझ लो कि आपको स्टेबिलिटी ध्यान रखनी है स्पीसीज की, ठीक है। और हमेशा जो भी हम यहां पर लगाएंगे, जो भी फैक्टर्स हम लगाएंगे, उसमें सबसे पहले AROMATICITY सोचेंगे, फिर रेजोनेंस, फिर हाइपर, फिर इंडक्टिव, ये इसका प्रायोरिटी ऑर्डर है, ठीक है। अब ध्यान से देखना जरा, अगर मैं स्टेबिलिटी आपके सामने लिखूं तो एरोमेटिक कंपाउंड की स्टेबिलिटी ज्यादा होती है, उसके बाद आते हैं नॉन एरोमेटिक, और सबसे लास्ट में आते हैं एंटी एरोमेटिक। एंटी एरोमेटिक, ये इसका स्टेबिलिटी का ऑर्डर है। एक्चुअल में इसमें कॉन्सेप्ट लगता है बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का और नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का। तो क्या होता है एरोमेटिक में, क्या होता है, all electrons, all electrons are present in, present in bonding molecular orbital BMO, ठीक है, एंड लूप इज फॉर्म्ड, मतलब रिंग बनती है, लूप इज फॉर्म्ड, जो कॉन्जुगेशन चलता है वो रिंग में चलता है, ठीक है। नॉन बॉन्डिंग में क्या होता है, all electrons are present in, all electrons are present in BMO, यहां भी प्रेजेंट होते हैं बीएमओ में, लेकिन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में, लेकिन but loop is not form, but loop will not form, ऐसे लिख लो, लूप फॉर्म नहीं होगा। किसमें? नॉन एरोमेटिक में। जैसे लीनियर चेन चला दी या आपने रिंग भी ले ली तो पूरा कॉन्जुगेशन नहीं है तो इलेक्ट्रॉन पूरे नहीं घूम पाएंगे। एंटी एरोमेटिक में क्या होता है, कुछ इलेक्ट्रॉन तो इसके बॉन्डिंग में होते हैं और कुछ इलेक्ट्रॉन नॉन बॉन्डिंग में भी होते हैं ना। तो सम इलेक्ट्रॉन्स आर, ये ध्यान से लिखना, some electrons are present in non bonding molecular orbitals, molecular orbitals. Actual में पॉलीगन रूल होता है, वो अपने सिलेबस में नहीं है, बस हमें स्टेबिलिटी के बारे में ध्यान रखना है, उसके अकॉर्डिंग हम निकालते हैं। सीधी सी बात है, बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो ज्यादा स्टेबल है कंपेयर टू नॉन बॉन्डिंग, ठीक है। तो इन दोनों के बॉन्डिंग में, अब इन दोनों में कैसे कंपेयर करा है, यहां लूप बन रहा था, यहां लूप नहीं बन रहा, सीधी सी बात है। अब चलते हैं हम एप्लीकेशन पे, ध्यान से देखना जरा। To compare dipole moment, bond length and rotational energy barrier. किस बॉन्ड के लिए? ये जो बॉन्ड है इसके लिए हम बात करेंगे। तो डाइपोल मोमेंट निकालना है, इसका मतलब कैसे करोगे? डाइपोल मोमेंट कभी भी किसी कंपाउंड का ज्यादा है मतलब एक्चुअल चार्ज डेवलप हो रहा है। जैसे अगर मैं यहां बॉन्ड को तोड़ दूं, आप बॉन्ड तोड़ लो, ये माइनस प्लस, यहां बॉन्ड तोड़ लो माइनस प्लस, यहां बॉन्ड तोड़ लो माइनस प्लस। अब बताना जरा रिंग की स्टेबिलिटी, यहां पर ये दोनों कार्बन क्या है sp3, तो नॉन एरोमेटिक है। यहां पर पांच की रिंग में पॉजिटिव, दो ये दो ये, चार पाई इलेक्ट्रॉन मतलब एंटी एरोमेटिक है। यहां दो पाई इलेक्ट्रॉन तीन की रिंग में पॉजिटिव क्या होता है, एरोमेटिक होता है। मैं इनको कुछ नंबर दे देता हूं, जैसे इसको मैंने वन बोल दिया, इसको टू बोल दिया, इसको थ्री बोल दिया। बताओ डाइपोल मोमेंट किसमें ज्यादा, जिसमें चार्ज जल्दी क्रिएट हो रहा हो, किसमें चार्ज जल्दी क्रिएट हो रहा है ये बताओ जरा। तो डाइपोल मोमेंट का ऑर्डर क्या आएगा, जिसमें चार्ज जल्दी क्रिएट हो रहा है, किसमें जल्दी क्रिएट हो रहा है, जो एरोमेटिक बन रहा है, मतलब तीन वाले में चार्ज जल्दी क्रिएट हो रहा है। उसके बाद नॉन एरोमेटिक आएगा, उसके बाद एंटी एरोमेटिक आएगा। ये डाइपोल मोमेंट का ऑर्डर हो गया, ठीक है। बॉन्ड लेंथ, अच्छा स्टेबिलिटी का भी बताई दो साथ में, सीधा सा है aromatic, non aromatic, anti aromatic, तीन एक दो। तो डाइपोल मोमेंट हो गया, स्टेबिलिटी हो गया, इसका भी यही ऑर्डर है, ठीक है। अच्छा मुझे बताना बॉन्ड लेंथ, बॉन्ड लेंथ किसमें ज्यादा, जिसका बॉन्ड आसानी से टूट जाए, तो भैया डबल से सिंगल की तरफ जा रहे हो ना। अगर बॉन्ड आसानी से टूट जाए मतलब डबल से कहां जा रहे हो, सिंगल की तरफ, तो इसमें जल्दी काम हो जाएगा, बॉन्ड जल्दी टूटेगा, क्यों, स्टेबल बन रहा है। इसका मतलब इधर बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी, तीन फिर एक फिर दो, मतलब बॉन्ड लेंथ का भी ऑर्डर यही आएगा, बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर भी यही आएगा। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं, बताओ जरा रोटेशनल एनर्जी बैरियर, क्या रोटेशनल एनर्जी बैरियर, पहले तो ये वर्ड का समझो क्या मतलब है। रोटेशनल एनर्जी बैरियर मतलब किस बॉन्ड को तोड़ने में ज्यादा एनर्जी लग रही है, उसको बोलते हैं रोटेशनल एनर्जी बैरियर। बताओ इन तीनों में किस बॉन्ड को तोड़ने में ज्यादा एनर्जी लगेगी, जो अनस्टेबिलिटी क्रिएट कर रहा है, इसमें एनर्जी ज्यादा लगेगी, मतलब इसका उल्टा कर दो ऑर्डर, तो तीन सबसे कम, फिर एक, फिर दो। क्यों? क्योंकि मुझे सीधी सी बात बताओ, ये क्या बन रहा है भैया? एरोमेटिक बन रहा है ना। अगर ये एरोमेटिक बन रहा है तो बॉन्ड आसानी से टूट जाएगा ना, इसलिए रोटेशन एनर्जी बैरियर कम होगा क्योंकि टूटना चाहता है ये। इस तरीके से हम कंपेयर कराते हैं। तो इन तीनों का ऑर्डर सेम है और रोटेशन एनर्जी बैरियर उसका अपोजिट है। कभी कभी क्वेश्चन ऐसा भी दे सकते हैं, इस टाइप का भी मैंने आपको करवाई था। देखो जरा ध्यान से, आपको क्या करना है, इस बॉन्ड को तोड़ना है। कौन से वाले? बीच वाले बॉन्ड को तोड़ना, और ऐसे तोड़ना है कि AROMATICITY आए। तो मैं इसको ऐसे तोड़ दूं, यहां माइनस यहां प्लस। इसको आप चाहे तो ऐसे तोड़ लो या ऐसे तोड़ लो, सिमेट्री है तो एक ना एक चार्ज तो पॉजिटिव नेगेटिव क्रिएट होना ही है। तो मैं ऊपर तोड़ देता हूं, तो यहां माइनस और यहां प्लस, ठीक है। अब ध्यान से देखना, जब ये बॉन्ड टूट जाएगा, ये वाला पाई बॉन्ड, तो चार्ज क्रिएट हो जाएगा और बीच में एक सिग्मा रहेगा। तो ऊपर वाली जो रिंग है वो पांच मेंबर रिंग में नेगेटिव है, क्या होता है? एरोमेटिक। नीचे वाली तीन मेंबर रिंग में पॉजिटिव क्या होता है? एरोमेटिक। क्यों? ये सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन बना देगा और ये टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम बना देगा। यहां ऊपर वाली रिंग पांच मेंबर रिंग नेगेटिव के साथ तो एरोमेटिक है, लेकिन नीचे वाली जो रिंग है चार पाई इलेक्ट्रॉन के साथ एंटी एरोमेटिक है। क्या है ये? Anti aromatic. अब मुझे एक बात बताओ, ये दोनों एरोमेटिक, ये एक एरोमेटिक एंटी एरोमेटिक। आप बोलो सर हम उल्टा तोड़ेंगे, बेटा उल्टा भी तोड़ लो तब भी ऐसा ही सिचुएशन आएगा, एक रिंग एरोमेटिक और एक एंटी एरोमेटिक आएगी। मतलब अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूं तो स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा, इसको कुछ नंबर दे देते हैं, ये वन और ये टू। तो बेटा वन की स्टेबिलिटी ज्यादा होगी किससे? टू से। क्यों? दोनों एरोमेटिक है, वहां एक ना एक एंटी एरोमेटिक है। आगे बढ़ो, डाइपोल मोमेंट बताओ, कौन सा बॉन्ड आसानी से टूटना चाहेगा जिसमें स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, तो वन की ज्यादा टू से। बॉन्ड लेंथ बताओ, कौन सा बॉन्ड आसानी से टूटना चाहेगा, तभी तो वो सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर लाएगा, वन की ज्यादा टू से। और इनका अपोजिट क्या हो जाएगा? रोटेशनल एनर्जी बैरियर, REB लिख देता हूं, rotational energy barrier, rotational energy barrier है ना। तो वन का कम होगा, टू का ज्यादा। क्यों? जिस बॉन्ड को तोड़ने में ज्यादा एनर्जी लगती है उसका रोटेशनल एनर्जी बैरियर ज्यादा होता है, तो इस बॉन्ड को तोड़ने में ज्यादा एनर्जी लगेगी, क्यों? अनस्टेबिलिटी आ रही है इसमें। समझ गए बात को? तो इस तरीके से आपको एप्लीकेशन करना है, ठीक है। अब इसको नोट करो, फिर आगे चलते हैं और भी एप्लीकेशन पढ़ते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, सेकंड एप्लीकेशन पर चलते हैं। Reaction with HCl, HBr, HI, H2SO4, ये सारे एसिड अगर आ जाएं, इसके साथ रिएक्शन दी जाएगी तो आपको यहां पर अल्कोहल मिलेगा, ठीक है। जैसे मैं आपको बता देता हूं किस तरीके से काम होगा। जैसे आपसे रिएक्टिविटी पूछ लेंगे, इनकी रिएक्टिविटी बतानी है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। इन चारों अल्कोहल को ट्रीट करो आप, इनमें से किसी भी एसिड के साथ रिएक्टिविटी बताओ। तो आपको करना क्या है, बेसिकली होता क्या है, देखो रिएक्शन कुछ ऐसी होती है कि ROH जो होता है वो एसिड क्या करता है, H प्लस देता है इनमें से कोई भी। तो ऑक्सीजन का जो लोन पेयर है वो अपने लोन पेयर इस H प्लस को दे देगा, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है। तो ये बनाता है ROH2 पॉजिटिव. अब यहां से वाटर निकल के बनाता है R पॉजिटिव. अब ये जो R पॉजिटिव बना ये होता है कार्बोकेटाइन। अब जितना ज्यादा कार्बोकेटाइन स्टेबल होगा उतनी ज्यादा रिएक्टिविटी होगी, सीधी सी बात है। मतलब रिएक्टिविटी Reactivity is directly proportional to stability of carbocation, ठीक है, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन। कई बुक्स में फर्स्ट कार्बोकेटाइन भी लिखा रहता है। फर्स्ट कार्बोकेटाइन इसलिए क्योंकि कार्बोकेटाइन में रीअरेंजमेंट वगैरह होता है, ये हम आगे भी पढ़ेंगे। यहां पर रीअरेंजमेंट की बातें नहीं आएंगी, रीअरेंजमेंट की बातें जहां आएंगी वहां मैं बताऊंगा। तो इसलिए और भी कार्बोकेटाइन बन सकते हैं। तो अपना जो पहला कार्बोकेटाइन बना उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा तो रिएक्टिविटी ज्यादा, ठीक है। जैसे आपको कैसे बनाना है कार्बोकेटाइन, आप ओवरऑल रिएक्शन ऑब्जर्व करो क्या हो रहा है। इस पूरी रिएक्शन में क्या हुआ, OH ग्रुप हट गया, प्लस आ गया, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये OH ग्रुप निकाल के यहां प्लस लगा लेना, OH ग्रुप हटा के यहां प्लस लगा लेना, OH ग्रुप हटा के यहां प्लस लगा लेना, OH ग्रुप हटा के यहां प्लस लगा लेना। अब इन कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी को हम कंपेयर कराएंगे कैसे। इस कार्बोकेटाइन के बारे में बोलेंगे ये है नॉन एरोमेटिक, क्योंकि ये दोनों sp3 है, कॉन्जुगेशन नहीं है। ये वाला aromatic 2 pi electron system है, 5 की रिंग का प्लस वाला क्या होता है, anti aromatic, 4 pi electron system, और ये 6 पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम एरोमेटिक होता है। तो मुझे आप बता दो जरा, अगर मैं इसको 1 लिखता हूं, इसको 2 लिखता हूं, इसको 3 लिखता हूं, इसको 4 लिखता हूं, तो इतना तो पक्का है कि एंटी एरोमेटिक सबसे पीछे आएगा, उसके बाद नॉन एरोमेटिक आएगा। अब बचा 2 और 4। 2 और 4 में ध्यान से देखो बेटा, ये भी एरोमेटिक है और ये भी एरोमेटिक है। तो मैंने आपको क्या बोला था, आप ऑर्डर जरूर याद कर लो। क्या, सबसे पहले AROMATICITY वाला कॉन्सेप्ट लगाना है, फिर रेजोनेंस, फिर हाइपर और फिर इंडक्टिव। अभी तक अपन ने यही इफेक्ट पढ़े हैं, बाकी बैक बॉन्डिंग अभी पढ़ेंगे तो उसको भी इंट्रोड्यूस करेंगे थोड़ी देर बाद। तो AROMATICITY, रेजोनेंस, हाइपर, इंडक्टिव, तो ये दोनों एरोमेटिक हैं। अब चलेंगे रेजोनेंस पे, plus single double, plus single double, ठीक है। यहां क्या है, plus single double, single double, single double. यहां बहुत ज्यादा चार्ज डिस्पर्जन हो रहा है, यहां पर चार्ज डिस्पर्जन कम हो रहा है, ठीक है, क्योंकि छोटी रिंग है। यहां बड़ी रिंग है तो चार्ज डिस्पर्जन ज्यादा हो रहा है। आप बोलोगे सर ये भी तो बड़ी रिंग है, यहां चार्ज डिस्पर्जन ज्यादा है, लेकिन ये तो एंटी एरोमेटिक है ना बेटा। पहले एरोमेटिक्स डिसाइड कर लो, फिर AROMATICITY के बाद रेजोनेंस लगाना है आपको। तो ये क्या है, 3 वाली रिंग है, ये 7 वाली रिंग है। ऑब्वियसली 7 वाली रिंग में स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, चार्ज डिस्पर्जन ज्यादा होता है रेजोनेंस से। तो 4 आएगा पहले, फिर 2 आएगा, फिर 1, फिर 3। ये क्या आ गया, reactivity towards acid, reactivity towards H plus. और H plus कौन देगा, ये सारे के सारे एसिड H plus देते हैं। समझ गए बात को, इस तरीके से कंपेयर कराना है। अगला है रेट ऑफ प्रोटोनेशन, इसी से मिलता जुलता है। आपको यहां पर कंपाउंड कुछ इस टाइप के दिखेंगे। रेट ऑफ प्रोटोनेशन मुझे कंपेयर करानी है। रेट ऑफ प्रोटोनेशन मतलब क्या हो गया, प्रोटोनेशन होने की रिएक्टिविटी या रेट के बारे में हम बात कर रहे हैं कि किसमें भैया प्रोटोनेशन आसान होगा और किसमें मुश्किल होगा। बहुत ध्यान से देखना, सिमिलर इसी जैसा ही है जैसा हमने पहले समझा है, बस रिएक्शन का टाइप थोड़ा अलग है। क्या ध्यान से देखो, यहां क्या मिल रहा है आपको, सी डबल बॉन्ड ओ, जैसे R C double bond O R dash, ऐसा मैंने ले लिया। जब इसकी H plus के साथ रिएक्शन होगी तो क्या होगा, ये ऑक्सीजन अपना लोन पेयर इसको देगा, तो ऐसा दिखेगा R C R dash double bond O H plus, और ये पाई बॉन्ड टूटेगा तो ऐसा बनेगा R C plus R dash और ओ एच। अब तुम्हें यह देखना है क्या कि इस प्लस की स्टेबिलिटी किसकी, इसकी, ठीक है, ये कार्बोकेटाइन जो बना ये कार्बोकेटाइन स्टेबल होना चाहिए, ठीक है। तो यहां भी वही वाली बात आ गई क्या कि रिएक्टिविटी या rate of protonation is directly proportional to stability of C positive carbocation, stability of carbocation. बेटा जितना ज्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइन होगा ना उतनी ज्यादा रेट ऑफ प्रोटोनेशन होगी। तो क्या करो आप, इस बॉन्ड को तोड़ दो, O पे माइनस लगेगा और उस पर H plus आ जाएगा, ठीक है। रेट ऑफ प्रोटोनेशन, प्रोटोनेशन मतलब H plus के साथ रिएक्टिविटी। तो इस बॉन्ड को तोड़ के O minus बनाओगे, वहां H दे दोगे, तो प्लस तो ओवरऑल तुम्हारा यही बनेगा ना। तो आप क्या किया करो, बॉन्ड तोड़ लो, यहां माइनस यहां प्लस, ठीक है, इस तरीके से बॉन्ड तोड़ लो माइनस प्लस, बॉन्ड तोड़ लो माइनस प्लस। अब आप देखो जरा रिंग को, ये जो तीन मेंबर रिंग है जहां प्लस लगा है, ये दो कार्बन sp3 है तो ये नॉन एरोमेटिक है, ये तीन की रिंग में प्लस एरोमेटिक, पांच की रिंग में प्लस एंटी एरोमेटिक और सात की रिंग में प्लस एरोमेटिक। सेम वही सिचुएशन आ गई यहां पर जैसी थी, सेम वही सिचुएशन आ गई। मतलब अगर मैं इनको नंबर कर दूं, ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर, तो कैसे कराओगे आप? सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी चार की होगी, मतलब रेट किसकी सबसे ज्यादा होगी, चार की। फिर उसके बाद क्या आएगा, दो, फिर क्या आएगा, एक, फिर क्या आएगा, तीन। मतलब दोनों ही सिमिलर टाइप के क्वेश्चन है, बस थोड़ी सी मैकेनिज्म अलग अलग है। इसको हम क्या बोलते हैं, मैकेनिज्म बोलते हैं। बाकी डिटेल में हम बाद में पढ़ेंगे, अभी मैंने बेसिक चीजें बता दी आपको कि कैसे ऑपरेट होती है मैकेनिज्म, है ना। तो आपको करना क्या है, इसको अभी नहीं भी करो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आप क्या करो, इधर अगर अल्कोहल आया तो OH उड़ा के प्लस लगा दो, OH उड़ा के प्लस लगा दो, OH उड़ा के प्लस लगा दो, OH उड़ा के प्लस लगा दो। यहां क्या करो, बॉन्ड तोड़ के प्लस लगा दो, बॉन्ड तोड़ के प्लस लगा दो, बॉन्ड तोड़ के प्लस लगा दो, बॉन्ड तोड़ के प्लस लगा लो और अब स्टेबिलिटी कंपेयर करा लो। फैक्टर्स क्या लगाने हैं, aromaticity, resonance, hyper conjugation, inductive, ठीक है। चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, दो एप्लीकेशन और हैं, इसके ध्यान से देखना जरा। आपको एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करानी होगी, कैसे, ध्यान से देखना। जैसे मान लो आपको एक ये लिखा है, दूसरा आपके सामने एक ये लिखा है, तीसरा आपके सामने ये लिखा है। इनमें आपको एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करानी है। तो कैसे कंपेयर कराओगे, बहुत सीधी सी बात है। क्या जो पॉइंट बता रहा हूं वो क्या है, more stable, more stable is the carbanion, carb anion, higher will be the acidic strength. ध्यान से, higher will be the एसिडिक स्ट्रेंथ। सीधी सी बात है कि जितना ज्यादा स्टेबल कार्ब एनायन होगा उतना ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ होगी, सीधी सी बात। देखना जरा, जैसे यहां पर अगर मैं बात करूं, इधर दो एच हैं, मैं उसका एक एच बाहर करके लिख रहा हूं, इधर भी दो एच हैं, एक एच बाहर करके लिख रहा हूं, इधर भी दो एच हैं, एक एच बाहर करके लिख रहा हूं। तो आपसे एसिडिक स्ट्रेंथ पूछा है ना, तो एसिडिक का मतलब एसिड क्यों होता है? क्योंकि H प्लस के फॉर्म में निकलेगा। इसको थोड़ा सा ऊपर से लिखो, H प्लस के फॉर्म में, मतलब ये क्या होगा, ये बॉन्ड कुछ ऐसे टूटेगा, बॉन्ड ऐसे टूटेगा। H को H प्लस के फॉर्म में तोड़ना है ना, तो इलेक्ट्रॉन इस कार्बन को देने पड़ेंगे, तो H प्लस निकाल दो, क्या बना दो, यहां माइनस यहां प्लस, ये प्लस हो गए और ये क्या हो गए माइनस। अब ये जो रिंग पर चार्ज आया, इनके लिए हम कंपेयर कराएंगे AROMATICITY. तो ये क्या है, नॉन एरोमेटिक। क्यों? क्योंकि यहां पर दोनों sp3 हैं। ये क्या हो गया, दो इसके पाई इलेक्ट्रॉन, दो इसके, तो चार पाई इलेक्ट्रॉन मतलब एंटी एरोमेटिक, दो दो चार और इसके दो छह पाई इलेक्ट्रॉन मतलब एरोमेटिक। अगर मैं इसको वन लिखता हूं, इसको टू लिखता हूं, इसको थ्री लिखता हूं, तो गौर से देखेंगे थ्री वाला एरोमेटिक है, सबसे ज्यादा एसिडिक, फिर नॉन एरोमेटिक, फिर एंटी एरोमेटिक। सीधी सी बात है ना। H प्लस कौन आसानी से निकालेगा, जिसका एनायन स्टेबल बन रहा होगा, मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर बेटा यही होगा, एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर ये होगा। इस तरीके से कंपेयर कराना है। तो आपके सामने कोई भी कंपाउंड आ जाए, H प्लस हटाओ, एनायन बना लो, ठीक है। रिएक्टिविटी टुवर्ड्स AgNO3 अगला है। इसमें क्या होता है, आपको कैसे दिया जाता है, जैसे एक आपको ये दे दिया, Cl लगा दिया यहां पे, है ना, एक आपको ऐसा दे दिया, एक आपको ऐसा दे दिया और एक आपको ऐसा दे दिया। बहुत ध्यान से देखना, बहुत ही ध्यान से। अब सिल्वर नाइट्रेट एक्चुअल में करता क्या है, तो रिएक्शन मैकेनिज्म कुछ ऐसी होती है कि अपने पास हैलाइड होता है, AgNO3 आता है इसके पास, तो AgNO3 क्या करता है, Ag प्लस और NO3 माइनस देता है, और यहां पर ये बॉन्ड ऐसे टूटता है, ये माइनस और ये प्लस, तो क्या बनाएगा, R प्लस बनाएगा, और जो X माइनस बनेगा उसके साथ Ag प्लस रिएक्शन करके क्या बना लेगा, AgX बना लेगा, ठीक है। और ये जो R प्लस है वो NO3 माइनस के साथ कुछ इस तरीके से रहता है, R प्लस NO3 माइनस के साथ कुछ इस तरीके से जुड़ा रहता है, इसको बोलते हैं इंटीमेट आयन पेयर। क्या बोलते हैं, intimate ion pair, ion pair के फॉर्म में रहता है ये। तो ये जो आर पॉजिटिव है इस पर डिपेंड करता है कि रेट कितनी ज्यादा हो। तो सिंपल सी बात मैं लिख रहा हूं, ये जो बना आर प्लस कार्बोकेटाइन, तो मैं ऐसे लिख रहा हूं कि reactivity towards AgNO3, reactivity is directly proportional to stability of carbocation, stability of carbocation या फर्स्ट कार्बोकेटाइन बोलो, है ना, स्टेबिलिटी ऑफ फर्स्ट कार्बोकेटाइन। तो कार्बोकेटाइन जितना ज्यादा स्टेबल उतनी ज्यादा क्या होगी रिएक्टिविटी। तो क्या करना है, हेलोजन हटा के प्लस लगाना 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 है। अब ध्यान से देखना जरा, इस कार्बन पर प्लस है, इधर प्लस है, इधर प्लस है और इधर प्लस है। अब ये जो प्लस है तो ये दोनों तो sp3 है, इसका मतलब नॉन एरोमेटिक, अगेन ये एरोमेटिक, ये एंटी एरोमेटिक, कितनी बार कर चुके हैं, ये एरोमेटिक, ठीक है। मैं यहां पर रिएक्टिविटी के बारे में बात कर रहा हूं, तो ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर। ठीक है, ध्यान से देखना जरा, सबसे ज्यादा फोर होगा, क्यों? क्योंकि एरोमेटिक तो ये दोनों हैं लेकिन इसमें रेजोनेंस ज्यादा है। उसके बाद कौन सा होगा? टू वाला। उसके बाद कौन सा होगा? वन वाला, और सबसे लास्ट में एंटी एरोमेटिक थ्री वाला। ये क्या लिखा मैंने? ये लिखा रिएक्टिविटी। अच्छा, कभी-कभी आपसे इसमें ऐसा भी पूछ सकते हैं, time for reaction, time for PPT formation. अब ये पीपीटी फॉर्मेशन क्या है एक बार बताओ। यहां जो एजी एक्स बना इसका पीपीटी होता है, एजीएक्स का पीपीटी होता है। आप अगर कलर याद करना चाहो तो वो भी याद कर लो। एजीसीएल पीपीटी आपको दिया जा सकता है, एजीबीआर अगर बीआर होगा तो, और आई हुआ तो एजीआई। ये होता है आपका व्हाइट पीपीटी, ठीक है, व्हाइट प्रेसिपिटेट। ये होता है पेल येलो, पेल येलो, ये होता है डार्क येलो, है ना, डार्क येलो। तो ये पीपीटी भी आप याद कर लेना, ठीक है। तो पीपीटी जल्दी बने वो इस बात पे डिपेंड करता है कि एक्स माइनस जल्दी मिले, वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आर प्लस कितना स्टेबल बने। जितना ज्यादा स्टेबल आर प्लस बनेगा मतलब पीपीटी जल्दी बनेगा। इसका मतलब टाइम फॉर पीपीटी फॉर्मेशन अगर मैं कंपेयर कराऊं तो जितनी ज्यादा रिएक्टिविटी उतना कम टाइम लगेगा ना। ध्यान से सुनना बेटा, जितनी ज्यादा रिएक्टिविटी उतना कम टाइम लगेगा पीपीटी फॉर्मेशन में। इसमें पीपीटी फॉर्मेशन में बहुत टाइम लगेगा, फिर ये, फिर ये, फिर ये, मतलब रिएक्टिविटी का उल्टा होता है टाइम फॉर पीपीटी फॉर्मेशन, ठीक है। इस तरीके से अपन क्वेश्चन करते हैं। तो सारे के सारे एप्लीकेशन हमने इसके कवर कर लिए जो AROMATICITY से रिलेटेड थे, ठीक है। इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शंस होती है इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। रिएक्शन विद मेटल्स या फिर Fe plus three के साथ आप रिएक्शन कराते हो, तो मैंने कुछ रिएक्शन दे रखी, बेसिक आइडिया आपको बता देता हूं क्या है। जैसे मेटल अगर है तो मेटल की टेंडेंसी क्या होती है, इलेक्ट्रॉन लूज करने की। तो यहां क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन दो के हैं ये क्या बनाएगा, दो के प्लस और दो इलेक्ट्रॉन निकालेगा, मतलब हर एक के एक इलेक्ट्रॉन निकाल देगा। तो यहां मेरे पास दो इलेक्ट्रॉन है, तो होता क्या है, इस बॉन्ड को आप ब्रेक कर लो। कैसे ब्रेक कर लो, बीच से ब्रेक कर दो। बीच से ब्रेक करने का क्या मतलब है, जो इलेक्ट्रॉन शेयरिंग हो रही थी ये दोनों कार्बन अपने अपने पास रख लेंगे। अब यहां से दो इलेक्ट्रॉन में से एक इसको दे दो, एक इसको दे दो, तो बहुत सिंपल सा दिखेगा आपको क्या, ऐसा, यहां डबल, इधर माइनस, इधर माइनस। अब ये negative single double, negative single double, resonance भी आ रहा है। दो इसके पाई इलेक्ट्रॉन, दो इसके पाई इलेक्ट्रॉन, दो इसके छह पाई इलेक्ट्रॉन, और हाइब्रिडाइजेशन भी sp2 होता है कार्बन अगर कॉन्जुगेशन में होता है तो, मतलब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, तो क्या होगा, ये एरोमेटिक होगा। इस तरीके से रिएक्शन होती है। अब इसका रिप्रेजेंटेशन बुक्स में ऐसा भी होता है, गोला बना दिया और अंदर टू नेगेटिव लिख दिए। इसका मतलब क्या है, दो अलग-अलग कार्बन पे नेगेटिव और अल्टरनेट डबल लगा दो, ऐसा होता है इसका मतलब। तो इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट करके दिया हुआ है, या इस गोले के अंदर दो माइनस लिख सकते हो, टू माइनस मतलब दो माइनस भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहां देखना जरा ध्यान से, यहां क्या होता है, ये जो Fe plus three है, Fe plus three क्या करता है, ये दो इलेक्ट्रॉन लेके बनाता है Fe plus two.
मतलब ये खुद रिड्यूस हो जाता है। यहां क्या हो रहा है, ये ऑक्सीडाइज हो रहा है। अब ये इलेक्ट्रॉन बेटा कहां से आते हैं, तो यहां से जब आप रेडिकली बॉन्ड ब्रेक करते हो तो यहां जो दो इलेक्ट्रॉन आए उनका डोनेशन होता है इस पर, और अगर ये दोनों इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे तो आपको क्या दिखेगा, अगर दोनों इलेक्ट्रॉन उड़ा दूं तो आपको क्या दिखेगा, प्लस दिखेगा ना। और इसका रिप्रेजेंटेशन ऐसा होता है, गोले के अंदर टू पॉजिटिव, ठीक। अब देखो जरा कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, इधर तो कोई इलेक्ट्रॉन होते नहीं है, प्लेनर है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, बस दो पाई इलेक्ट्रॉन है, और दो पाई इलेक्ट्रॉन मतलब क्या होता है, एरोमेटिक होता है। तो इस तरीके से रिएक्शन होती है, बहुत आसान है। इसी जैसी रिएक्शन ये है, बस आपको क्या करना है, आठ मेंबर रिंग ले लो आप। यहां पर आप क्या करोगे, एट मेंबर रिंग लोगे, ऐसा ऐसा ऐसा, और सिमिलर रिएक्शन इसी जैसी, यहां पर क्या लगा दोगे, दो नेगेटिव लगा दोगे। या इसका रिप्रेजेंटेशन आप करना चाहो तो रिंग के अंदर दो नेगेटिव गोला मार के ऐसा देखो, गोला लगा के टू नेगेटिव, ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये बड़ी सिंपल सिंपल सी रिएक्शन है। मेटल की टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन लूज करने की होती, तो इलेक्ट्रॉन मिलेंगे और वो इलेक्ट्रॉन पाई बॉन्ड पे अटैक कर देंगे। अगर Fe प्लस थ्री है तो ये रिड्यूस होना चाहेगा Fe प्लस टू में, तो ये इलेक्ट्रॉन लेगा, इलेक्ट्रॉन कहां से मिलेंगे, यहां से मिलेंगे, तो पॉजिटिव चार्ज आएगा। देख लो जरा डिफरेंस रिएक्शन में, तो बड़ी सिंपल सी रिएक्शन होती है। एक एरोमेटिक में टॉपिक होता है क्वासी एरोमेटिक कंपाउंड्स, कोई नई बात नहीं है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं ये। जैसे क्वासी एरोमेटिक कंपाउंड्स क्या होते हैं, point number one, aromatic in ionic form. Quasi aromatic क्या होता है, एरोमेटिक इन आयोनिक फॉर्म। तो पहली बात क्वासी एरोमेटिक कंपाउंड क्या होता है, एरोमेटिक इन आयनिक फॉर्म। दूसरा, वाटर सॉल्युबल होते हैं ये, वाटर सॉल्युबल, और डाइपोल मोमेंट इनका नॉन जीरो होता है। और ये हम पढ़ चुके हैं पहले, आपको याद दिलाऊं, जैसे quasi aromatic compound, Q A C लिख रहा हूं, क्वासी एरोमेटिक कंपाउंड को अगर मैं क्लासीफाई करूं तो तीन टाइप से क्लासीफाई कर सकता हूं। एक होता है फ्यूज्ड हाइड्रोकार्बन, क्या होता है, फ्यूज्ड हाइड्रोकार्बन। आप बोलोगे सर बता चुके हो तो दोबारा क्यों लिखा रहे हो, मैं आपको याद दिला रहा हूं, ठीक है, आपकी शक्ति है, याद दिला रहा हूं कि आपको पहले से पता है। फ्यूज्ड हाइड्रोकार्बन जैसे इस टाइप का, याद करो अभी थोड़ी देर पहले अपन ने बॉन्ड रोटेशन बैरियर वगैरह, बॉन्ड लेंथ वगैरह कंपेयर कराई थी, इस टाइप के ये होते हैं। क्यों, अपन ने क्या करा था, बॉन्ड ब्रेक करके चार्ज बना के चेक करी थी ना AROMATICITY, सही बात है ना। तो फ्यूज्ड हाइड्रोकार्बन इस टाइप के, ठीक है। और साइक्लिक कीटोन्स, साइक्लिक कीटोन्स हमने रेट ऑफ प्रोटोनेशन कंपेयर कराई थी, याद करो जरा, इस टाइप के कंपाउंड्स में तो ऐसे होते हैं ये एरोमेटिक, है ना। एजुलीन हो गया आपका, एजुलीन में मैंने बताया था ब्लू कलर का होता है, डाइपोल मोमेंट नॉन जीरो होता है, मोस्ट पोलर होता है, इस टाइप से। क्या करा था उसमें, एक साथ की रिंग और एक पांच की ring, double single double single double single double single double, इस टाइप से। तो अपन ने इसमें चार्ज भी बताया था कि सेवन मेंबर में प्लस और फाइव मेंबर में नेगेटिव होता है। तो इस टाइप के होते हैं ये, समझना बात को। फ्यूज्ड हाइड्रोकार्बन इस टाइप के क्यों? जब आप बॉन्ड ब्रेक कर दोगे, कैसा, ऐसे ब्रेक करोगे तो ऊपर माइनस नीचे प्लस, तो एरोमेटिक हो जाएगा। जब इसका बॉन्ड ब्रेक कर दोगे तो यहां माइनस यहां प्लस, तो एरोमेटिक हो जाएगा। जब आप यहां चार्ज क्रिएशन करके ऐसा लिखोगे, यहां प्लस और यहां माइनस, तो ये एरोमेटिक हो जाएंगी दोनों रिंग। तो इस तरीके से होते हैं ये क्वासी एरोमेटिक कंपाउंड। मतलब क्वासी एरोमेटिक कंपाउंड को एक लाइन में अगर बोलें तो जो मैंने लिखी ना वही है, aromatic in ionic form. Ionic form में एरोमेटिक होंगे तो हम क्या बोलेंगे उनको, क्वासी एरोमेटिक कंपाउंड बोलेंगे। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख रहा हूं यहां, क्या, एम आई स्टार लिखो जरा, stability of quasi aromatic compounds, ध्यान से सुनना, stability of quasi aromatic compound is greater than that of normal aromatic compounds. अभी बताऊंगा एग्जांपल से। Stability of quasi aromatic compound is greater than that of normal aromatic compound. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है जैसे अगर मैं आपसे बोलूं, ध्यान से देखना, CH2 positive, और अगर मैं ऐसा बोलूं आपसे ये पॉजिटिव, बताओ कौन सा ज्यादा स्टेबल है? तो आप जरा ध्यान से देखो, इधर पॉजिटिव चार्ज कहां है, बाहर है। ये चार्ज होता या नहीं होता, ये रिंग तो एरोमेटिक होती ना पहले से भाई, आप प्लस चार्ज बाहर लगाओ या मत लगाओ, रिंग तो एरोमेटिक है। लेकिन यहां ये प्लस चार्ज जब रिंग पर है तो पॉजिटिव सिंगल डबल का कॉन्जुगेशन होगा, तभी ये एरोमेटिक बनेगी। मतलब यहां चार्ज डिस्पर्जन ज्यादा होगा, मतलब quasi aromatic compound is more stable than normal aromatic. जैसे बेंजीन है, इसको मैं नॉर्मल एरोमेटिक की कैटेगरी में रखता हूं। यहां पॉजिटिव चार्ज रिंग में है और उसके डिस्पर्जन की वजह से AROMATICITY आ रही है। यहां पॉजिटिव चार्ज हो या ना हो उससे फर्क नहीं पड़ता, मतलब पॉजिटिव चार्ज के डिस्पर्जन से AROMATICITY नहीं आ रही, वो पहले से ही एरोमेटिक है। तो जब कभी भी पॉजिटिव चार्ज का डिस्पर्जन होकर AROMATICITY क्रिएट होती है तो एरोमेटिक इन आयनिक फॉर्म हम इसी को बोल रहे हैं, मतलब ये ज्यादा स्टेबल होते हैं इससे। इसी तरीके से अगर कार्बेनाइन के बारे में सोचोगे, ध्यान से देखना जरा, ये एक एग्जांपल है, दूसरा भी बता देता हूं एक। अगर आप कार्बेनाइन के बारे में सोचोगे, जैसे यहां नेगेटिव लगा दिया मैंने और यहां नेगेटिव, अब ये नेगेटिव यहां हो या ना हो उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यहां ये नेगेटिव के डिस्पर्जन की वजह से AROMATICITY क्रिएट होगी। इसका एरो मैंने उल्टा बना दिया, एक्चुअल में इसका एरो कैसे बनता है, पॉजिटिव चार्ज अगर होता है तो एरो ऐसे बनते हैं, ठीक है, तो इसको सही कर लेना, नेगेटिव का एरो सही बनाया है, बॉन्ड इस तरीके से दिखाते हैं। तो ये देखो जरा, यहां जो नेगेटिव चार्ज है वो रेजोनेंस कर कर AROMATICITY क्रिएट कर रहा है, इसका मतलब ये क्वासी एरोमेटिक की कैटेगरी में रखेंगे, ठीक है। तो क्वासी एरोमेटिक कंपाउंड क्या होते हैं, एरोमेटिक तो होते हैं लेकिन आयनिक फॉर्म में एरोमेटिक होते हैं, और रिंग पर जो चार्ज होता है वो डिस्पर्स होने की वजह से AROMATICITY क्रिएट होती है, ठीक है। और ये वाटर सॉल्युबल होते हैं, डायपोल मोमेंट इनका नॉन जीरो होता है, समझ गए बात को। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर मैं बताना चाहता हूं फ्यूज्ड हाइड्रोकार्बन से रिलेटेड।
अगर मैं आपसे बोलूं, ध्यान से देखना, अगर मैं आपसे बोलूं ये रिंग एरोमेटिक है या नहीं है, तो इसको हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, यस है, जैसे मैंने यहां बताया, यहां माइनस और यहां प्लस, तो आप गौर से देखो यहां माइनस बनेगा तो एरोमेटिक बन जाएगी और यहां प्लस बनेगा तो एरोमेटिक बन जाएगी, ठीक है, ये वाली भी एरोमेटिक, ये वाली भी एरोमेटिक। लेकिन अगर कभी ऐसा हो जाए, ध्यान से देखना जरा, कभी अगर ऐसा हो जाए, बहुत ध्यान से समझना, तो अब आप बोलो जरा कौन सा इस, इस कंपाउंड को क्या बोलेंगे, एरोमेटिक या नॉन एरोमेटिक या एंटी एरोमेटिक। ध्यान से देखना जरा, अगर ये बॉन्ड ब्रेक मैं करता हूं ऐसे, तो ऊपर क्या आएगा, नेगेटिव, और नीचे क्या आएगा, पॉजिटिव। अब आप बोलोगे सर पांच की रिंग में नेगेटिव एरोमेटिक होता है और पांच की रिंग में पॉजिटिव एंटी एरोमेटिक होता है। अब तो फंस गए, क्या बोलोगे इस कंपाउंड को, एरोमेटिक बोलोगे कि एंटी एरोमेटिक बोलोगे? इस कंपाउंड को बोलते हैं नॉन एरोमेटिक। ध्यान रखना, जब कभी भी आपके सामने ऐसी सिचुएशन आए कि एक रिंग एरोमेटिक और एक रिंग एंटी एरोमेटिक, तो वो कंपाउंड होते हैं नॉन एरोमेटिक। ये बिल्कुल ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ना एक रिंग एंटी एरोमेटिक अगर आ रही है, एक एरोमेटिक आ रही तो फंस जाओगे ना भाई, क्या बताओ एरोमेटिक की एंटी एरोमेटिक। तो इस टाइप के जो कंपाउंड होते हैं वो नॉन एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं। क्यों? क्योंकि एंटी AROMATICITY तो क्रिएट होना नहीं चाहेगी, तो बॉन्ड उसी वाली रोटे उसी वाले सिचुएशन में फिक्स रहेंगे, मतलब हम AROMATICITY नहीं बताएंगे उसके, उसको सीधे ही बोल देंगे नॉन एरोमेटिक। समझ रहे हो बात को? तो कभी अगर ऐसे फंस जाओ तो नॉन एरोमेटिक होता है। अगर दोनों रिंग एरोमेटिक आ रही है तो ही एरोमेटिक बोलना, दोनों रिंग नॉन एरोमेटिक आ रही हैं, दोनों सॉरी एक रिंग एरोमेटिक और एक रिंग एंटी एरोमेटिक आ रही है तो उसको नॉन एरोमेटिक की कैटेगरी में रखेंगे। फिर से सुन लो, दोनों रिंग एरोमेटिक, इस वाले केस में बता रहा हूं, दोनों रिंग एरोमेटिक तो एरोमेटिक कंपाउंड एरोमेटिक है ना, एक एरोमेटिक एक एंटी एरोमेटिक तो कंपाउंड नॉन एरोमेटिक। अब आप बोलोगे सर दोनों एंटी एरोमेटिक, दोनों एंटी एरोमेटिक बन ही नहीं सकती। आप सोच लो जरा, अगर आप इस बॉन्ड को यहां रोटेट करते तो नीचे नेगेटिव ऊपर पॉजिटिव, तो ऐसा सिचुएशन नहीं आएगा। या तो दोनों एरोमेटिक आएंगी या एक एरोमेटिक और एक नॉन एरोमेटिक। मतलब क्वासी एरोमेटिक कंपाउंड का जो कॉन्सेप्ट है उससे हम क्या बता सकते हैं, उससे हम एरोमेटिक कंपाउंड और नॉन एरोमेटिक कंपाउंड के लिए बातें कर सकते हैं। हम यहां एंटी एरोमेटिक कंपाउंड की बात नहीं कर सकते, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो इस टाइप का सिस्टम अगर कभी फंस जाओ इसमें तो ये क्या होते हैं, नॉन एरोमेटिक होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अलग से इसको लिख लेना, इसी के नीचे लिख लेना एम आई स्टार के, ठीक है, समझ गए बात को। तो ये AROMATICITY से रिलेटेड सारी कहानी हो गई, सभी टाइप की रिएक्शन, पूरे एप्लीकेशन बता दिए, एरोमेटिक कंपाउंड निकालना सिखा दिया, और क्या चाहिए भाई तुमको, कितना सारा तो बता दिया AROMATICITY में, जितना मैक्सिमम होता था सारा का सारा आपको डिलीवर किया गया है, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो बच्चों, तो आपका असाइनमेंट देखो 19 नंबर पर goc का लेक्चर 7 है, ये एमएससीएस चैप्टर 1 goc में दिया हुआ ये क्वेश्चन है। हिंट देता हूं मैं आपको। क्वेश्चन नंबर 23 की अगर हम बात करें, ध्यान से देखिएगा, 23 में क्या कह रहे हैं, आपको तीन रिंग दे रखी है, मतलब एक्चुअल में छह रिंग है, तीन क्वेश्चन दे रखे हैं। उसमें बोला गया है कि कार्बन कार्बन रोटेशन चेक करना है। तो ये जो लिखा ना कार्बन कार्बन बॉन्ड रोटेशन, मतलब ये एक्चुअल में क्या है, रोटेशनल एनर्जी बैरियर है। क्या है ये बेटा, रोटेशनल एनर्जी बैरियर। तो आपको रोटेशनल एनर्जी बैरियर ही कंपेयर कराना है। रोटेशनल एनर्जी बैरियर कैसे कंपेयर कराते थे हमने कॉन्सेप्ट में सीख रखा है। अब यहां पर जो तीन उन्होंने दे रखे हैं, तीन क्वेश्चन दे रखे हैं, तो वो जो बॉन्ड घुमाया ना, ऐसा एरो बना के दिखाया, जैसे एक में मैं बताता हूं, एक ऑप्शन चेक करके बता रहा हूं। ये उन्होंने क्या कर रखा है, यहां पर उन्होंने कुछ ऐसा एरो लगा रखा है। तो कई लोग क्या सोचते हैं कि इस वाले एरो का मतलब है कि इसको नीचे तोड़ना है। इसका मतलब कतई ये नहीं होता कि नीचे तोड़ना है, इसका मतलब ये होता है कि इस बॉन्ड को तोड़ना है। अब आप अपनी तरफ से चॉइस करोगे कि मुझे कैसे तोड़ना है। अब ये कैसे सोचोगे, दोनों रिंग को एरोमेटिक बनाना है, दोनों रिंग को एरोमेटिक बनाना है, इन दोनों रिंग को एरोमेटिक। तो मैं इस बॉन्ड को ऐसे तोड़ूंगा। ये इनका, इनका जो ऐसे लिखना होता है ना, इस लिखने का मतलब है कि इस बॉन्ड को घुमाना है। तो मैं इसको कुछ ऐसे तोड़ूंगा कि ऊपर क्या आए नेगेटिव और नीचे क्या आए पॉजिटिव। क्यों? ये दोनों एरोमेटिक हो जाएंगी। ऐसा ही आप बाकी में सोचोगे। अगर कभी ऐसा हुआ कि आपके दोनों क्वेश्चन में एरोमेटिक एरोमेटिक और मान लो मैंने और चेक किया एरोमेटिक एरोमेटिक, तो फिर उसके बाद रेजोनेंस पे जाना। ये ध्यान रखना, एरोमेटिक फिर रेजोनेंस फिर हाइपर और फिर इंडक्टिव। अगर दोनों एरोमेटिक आ रही हैं, पहले वाले में भी और दूसरे में भी दोनों एरोमेटिक, तो फिर रेजोनेंस चेक कर लेना, जिसमें ज्यादा रेजोनेंस होगा वो ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, और जितना ज्यादा स्टेबल उतनी कम एनर्जी लगेगी इसको तोड़ने में। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है, कर लेना आप, कर लोगे। क्वेश्चन नंबर 25 देखेंगे। 25 एक रिएक्शन बेस्ड क्वेश्चन है। उन्होंने क्या बोल रखा है, ध्यान से देखना, मैं आपको हिंट देता हूं। यहां पर स्टार मार्क वाला कार्बन है, इसका मतलब यहां पर जो कार्बन है वो आइसोटोपिक कार्बन है, ब्रैकेट में उन्होंने लिखा भी है। जब मैं इसकी रिएक्शन के एच से कराऊंगा तो ए बनेगा, और ए को आपको पानी देना है तो मेजर बनाना है यहां पर क्या होगा। ठीक है, आप ध्यान से देखना जरा। जब मैं यहां से रिएक्शन कराऊंगा तो एक्चुअल में के प्लस और एच माइनस होता है। एच माइनस का काम क्या है, यहां से एच प्लस निकालना, और ये एच प्लस कहां से निकालेगा, इस जगह से। तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन इसको दे दो एच प्लस। अब ये एच माइनस और एच प्लस लेके एच टू बना लेंगे, और इस जगह क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। मतलब आपको क्या दिखेगा, स्टार वाले कार्बन पे नेगेटिव आएगा। अब इस नेगेटिव का आप रेजोनेंस करा दो तो नेगेटिव यहां आएगा, और फिर वो नेगेटिव आएगा उसका फर्दर रेजोनेंस करा दो तो नेगेटिव यहां आएगा। जहां जहां नेगेटिव आ रहा है वहां वहां H देते जाएंगे। इसके अलावा जैसे यहां नेगेटिव आ रहा तो यहां H दे देना, यहां नेगेटिव आ रहा यहां H दे देना, तो वही आपके यहां पर मेजर प्रोडक्ट हो जाएंगे। क्यों? H कहां से दोगे? पानी से H दोगे, मतलब A तुम्हारा क्या बनेगा? कार्ब एनायन, जो नेगेटिव चार्ज वाले बनेंगे ना ये वाले, वो यहां पर बनाना, रेजोनेंस वगैरह कराना, उसके बाद H प्लस, वाटर से H प्लस देकर मेजर प्रोडक्ट लिख देंगे। इस तरीके से करेंगे। थर्टी थ्री, थर्टी थ्री में क्या कह रहे हैं? Which of the following has lowest pK value. Thirty three में क्या कह रहे हैं? Which of the following has lowest pK value. तो आपको H कहां कहां से निकालना है वो मैं आपको बता देता हूं, और एनायन बना के आप स्टेबिलिटी कंपेयर करा लेना। A वाले में जो बीच में CH दिख रहा है वहां से H प्लस उड़ा देंगे तो C पर नेगेटिव आएगा। B वाले में बीच वाला CH जो दिख रहा है वहां से H उड़ा देंगे तो C पे नेगेटिव आएगा। पहले वाले में तीन रिंग का रेजोनेंस, दूसरे वाले में दो रिंग का रेजोनेंस। C वाले में जो बीच में कार्बन दिख रहा है, ऊपर जो रिंग है ना बेंजीन, उसके जस्ट नीचे वाला कार्बन, वहां से H उड़ा देंगे तो नेगेटिव बनाएंगे, तो आप देखो वो पांच मेंबर रिंग जो दिख रही है वो एरोमेटिक बन जाएगी। इसी तरीके से D वाले में जो बीचों बीच कार्बन है उसमें से H उड़ाएंगे तो नेगेटिव बनाओगे तो नीचे की तरफ लेफ्ट साइड और राइट साइड ये भी पांच पांच मेंबर रिंग एरोमेटिक बन जाएंगी। इसका मतलब सबसे ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ डी वाले की होगी, सीधा सीधा हो जाएगा, है ना। फोर्टी, फोर्टी में क्या करो, arrange the following alcohol in decreasing order of ease of ionization. अच्छा, आयोनाइजेशन इन एसिडिक कंडीशन, मतलब H प्लस तुम इसके पास ले आए तो H प्लस क्या करेगा, OH को उड़ा ले जाएगा, तो OH हटा के प्लस लगा दो सभी जगह और AROMATICITY कंपेयर करा लो। बीच वाली रिंग देखना, बीच वाली, तो ए ऑप्शन में फर्स्ट वाले में बीच वाली रिंग पांच मेंबर की, positive charge anti aromatic, second वाली एरोमेटिक और थर्ड वाली नॉन एरोमेटिक। क्यों? ऊपर वाले कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज दिख रहे हैं आपको, ठीक है, आप चेक कर लेना, आप सारी चीजें मैं ही बता दूंगा तो तुम क्या करोगे, है ना। Which of the following is most polar, मैंने आपको एजुलीन के बारे में बताया था ना, तो वही सोचना आपको इसमें, ठीक है। फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन में कह रहे हैं दो Cl लगा रखे हैं उन्होंने रिंग में और SbCl5। एक्चुअल में SbCl5 क्या करता है, Cl नेगेटिव निकाल ले जाता है, तो SbCl6 नेगेटिव बनता है, उन्होंने बी ऑप्शन में सेकंड में दे भी रखा है। जब तुम दोनों Cl निकालोगे तो प्लस प्लस आ जाएगा एडजेसेंट पे। अब इसको रिंग में घुमा दो, रिंग में घुमा दो तो कैसे लिखते हैं ये आपको पता है। 72 decreasing order of acidic strength, जो ऊपर नुकीला कार्बन दिख रहा है वहां से H उड़ा देना तो नेगेटिव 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 बना लेना। तीसरे में तो आपको Z वाले में चमकता हुआ H दिख रहा है वो निकाल देना, Y वाले में ऊपर नुकीला जो कार्बन दिख रहा है इस तरीके से ऐसा, तो इस वाले कार्बन से H निकाल देना। तो X में से निकालोगे जब H, तो H प्लस जब निकलेगा तो एनायन एरोमेटिक बन जाएगा, सेकंड एंटी एरोमेटिक बन जाएगा, थर्ड भी एरोमेटिक बन जाएगा। लेकिन थर्ड में सपोर्टिंग क्या है, CN माइनस आई है, तो अब आप कंपेयर करा लेना। एट्टी, एट्टी में H किस फॉर्म में निकलेगा, H प्लस के फॉर्म में निकलेगा, रेडिकल के फॉर्म में निकलेगा, नेगेटिव के फॉर्म में निकलेगा या टू नेगेटिव के फॉर्म में निकलेगा। तो पहली बात H प्लस के फॉर्म में निकालो, क्यों? क्योंकि पांच मेंबर रिंग में नेगेटिव एरोमेटिक होता है। एक सौ दस, वन वन जीरो, 110 में कह रहा है dipole moment of which ketone is max. कुछ नहीं, सी डबल बॉन्ड ओ को तोड़ लो, ओ पे नेगेटिव सी पे पॉजिटिव, अब चेक कर लो एरोमेटिक होगा तो मैक्सिमम होगा डाइपोल मोमेंट। 114 सेम यही क्वेश्चन, डाइपोल मोमेंट इसमें भी चेक करना है। 117, 117 में कह रहे हैं कि H plus हम किसको दें, identify the site where attack of H plus is most favourable. तो याद करो जरा, मैंने आपको बताया था रेट ऑफ प्रोटोनेशन। तो रेट ऑफ प्रोटोनेशन वाला क्वेश्चन जो सी डबल बॉन्ड ओ था, ओ को अगर तुम H दे दोगे तो क्या हो जाएगा, जो पॉजिटिव चार्ज बनेगा वो एरोमेटिक बन जाएगा। तुम N को नहीं दे सकते, लोन पेयर तो नाइट्रोजन के पास भी है, वो भी H plus को दे सकता है, लेकिन उसको देना नहीं है। क्यों नहीं देना? क्योंकि जैसे ही तुम N से दिलवाओगे क्वेश्चन नंबर 117 में, तो ऐसा बनेगा जो कि नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। अगर तुमने इससे H दिल, इससे लोन पेयर दिलवा दिया H को, तो ऐसा दिखेगा, और ये क्या हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा तुम्हारा नॉन एरोमेटिक। क्यों? क्योंकि ये sp3 हो जाएगा ना। तो तुम्हें ऑक्सीजन पर अटैक कराना है ताकि AROMATICITY बन जाए। 143 last question, which of the following isomeric hydrocarbon is most acidic. आप क्या करो, H plus निकालो। अब H plus कहां से निकालोगे? आप H plus वहां से निकालो जहां से स्टेबिलिटी आ रही हो। जैसे मैं आपको निकाल के बता रहा हूं, ठीक है। 1 कौन सा है ये, 43। देखो जैसे मैं ए ऑप्शन बता रहा हूं, ये बेंजीन रिंग है, इसके पास में उन्होंने ऐसा बना रखा है, ठीक है। तो तुम H यहां से निकाल सकते हो तो नेगेटिव बनेगा जो कि रेजोनेंस करेगा बेंजीन के साथ, और यहां से भी निकाल सकते हो। दो चॉइस है तुम्हारे पास। तो इन दोनों में से कौन सा स्टेबल होगा, एनायन ये। क्यों? क्योंकि इस एनायन के लिए ये प्लस आई है, और प्लस आई इलेक्ट्रॉन क्या करता है, डोनेट, तो नेगेटिव चार्ज और बढ़ा देगा, अनस्टेबल कर देगा, तो इसको हटा देना, इसका ये ले लेना। इसी तरीके से ये ए ऑप्शन का हो गया। बी ऑप्शन में क्या करोगे, ऐसा दिखेगा, देखो तुम यहां से निकालना, क्यों, negative single double single double single double, पूरा कॉन्जुगेशन बन जाएगा। इस तरीके से आप नेगेटिव को सोचेंगे और ये देखेंगे कि AROMATICITY कहां आ रही है, तो सेकंड में ही आएगी। क्यों? जैसे ही तुम नेगेटिव को यहां ले जाओगे लोन पेयर बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर लोन पेयर में, तो ये पांच की रिंग में इस जगह नेगेटिव आने लगेगा, इस जगह, तो एरोमेटिक बन जाएगा ना। इसी तरीके से आप सी ऑप्शन में भी कहां से निकालोगे, जो लेफ्ट साइड की रिंग है उसमें ऊपर या नीचे से निकाल के चेक कर लो AROMATICITY आ रही है कि नहीं। वैसे डी वाले में क्या करोगे, जो नुकीला कार्बन दिख रहा है उस तरफ राइट साइड की तरफ, वहां से नेगेटिव बनाओगे तो रेजोनेंस आएगा, लेकिन वो कंप्लीट रेजोनेंस नहीं रहेगा, मतलब आपको ओवरऑल नेगेटिव आयन की स्टेबिलिटी कंपेयर करानी है। सेकंड वाले में क्या AROMATICITY आ जाएगी, बाकी और भी चेक कर लेना एबीसीडी ऑप्शन में से कर सकते हो आप आराम से, है ना। तो ये कहानी खत्म हो गई। आज पूरा लेक्चर अपना AROMATICITY पर बेस्ड था, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। AROMATICITY अगर आपको अच्छे से क्लियर है तो आगे आने वाले इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी वगैरह बहुत आसानी से आप समझ लोगे, बेसिक स्ट्रेंथ वगैरह सारी चीजें आप आसानी से समझ लोगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अब अपन नेक्स्ट लेक्चर में। बढ़िया तरीके से नोट्स बनाओ, रिवीजन करते रहो, पीछे की चीजें मत छोड़ना। आइसोमेरिज्म जिसने भी नहीं किया है फटाफट से आइसोमेरिज्म को कवर करो।
goc के लेक्चर किसी के बैकलॉग में चले गए तो फटाफट से उनको कवर करो, ठीक है, क्योंकि आगे आने वाले टाइम में एकदम से स्पीड बढ़ेगी लेक्चर्स की। क्यों? क्योंकि हम चैप्टर के अंदर जब चले जाएंगे ना तो बहुत जल्दी जल्दी लेक्चर्स आपके आने लगेंगे, क्योंकि goc में अपन मैक्सिमम चीजें कवर कर रहे हैं ताकि हमें चैप्टर में ज्यादा टाइम ना लगे, वहां हमारे चैप्टर जल्दी जल्दी कवर हो जाएंगे, ठीक है। और सिलेबस की बिल्कुल टेंशन मत लें, सिलेबस बिल्कुल समय के हिसाब से आपका हो जाएगा। फिर आप जानते ही हो अपनी आदत क्या है, जल्दी जल्दी में सिलेबस खत्म कराने से बेटर है कि अच्छे तरीके से पढ़ा जाए, ठीक है। अपना यही फिलॉसफी है कि बढ़िया तरीके से, आपको कभी लगे ना कि हमसे क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं, अगर आप सच में थ्योरी अच्छे से देख रहे हो तो आपसे डेफिनेटली क्वेश्चन बनेंगे बहुत अच्छे से, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो देखते ही हो जाएंगे, ठीक है। चलो फिर इसको नोट करो, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।